हेलो बच्चों, मेरा नाम Pawan Kumar Gupta, team physics CLC Sikar. तो हमारा DIAMOND TEST SERIES जिसमें पार्ट टेस्ट 5 की हम बात कर रहे हैं, जिसमें टॉपिक हम कवर करने वाले हैं magnetic effect of current, magnetism, electromagnetic induction, alternating current and EM wave. तो इस पार्ट टेस्ट में शुरुआत करते हैं हमारे क्वेश्चन 151 से। एल साइड का एक स्क्वायर लूप है जिसमें I current flow हो रहा है, इसके सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड किस तरह से चेंज होगा, एल पे कैसे डिपेंड करेगा ये बताना है। तो देखो ये एक एल साइड लेंथ का लूप है, है ना, इसमें I current flow हो रहा है। तो हमें पता है कि साइड लेंथ की वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड आएगा, चार साइड का फील्ड हमेशा सेम डायरेक्शन में आएगा सेंटर पे, तो एक साइड का निकाल के 4 टाइम्स करते हैं। तो बी नेट कैसे निकालते हो बेटा आप, 4 टाइम्स ऑफ बी सेंटर, मतलब एक साइड की वजह से, तो एक साइड की वजह से कितना आएगा, mu naught I upon 4 pi D sine theta 1 plus sine theta 2, ये फॉर्मूला होता है ना। अब देखो यहाँ पे इस साइड को अगर हम लेते हैं तो इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस डी कितना हो जाएगा, L by two, theta 1 भी 45 और थीटा 2 भी 45। तो यहाँ वैल्यू पुट करोगे तो म्यू नॉट आई 4 से 4 कट जाएगा, pi L by 2 sine 45 plus sine 45। तो इससे आपका आंसर क्या आ जाएगा, 2 पर जाएगा, 1 by root two plus 1 by root two root two, तो ये आएगा 2 root two mu naught I upon pi L, ये आपका आंसर बन जाएगा। तो इसका मतलब अपने पास फॉर्मूला में एल जो है वो इनवर्स में आ रहा है, तो मैग्नेटिक फील्ड जो है वो एल के इनवर्सली डिपेंडेंट है, है ना। तो इसका थर्ड ऑप्शन हो जाएगा अपना 151 का। कोई कंफ्यूजन यहाँ पे? अगले क्वेश्चन पे आते हैं 152 पे। आपको बोला है कि चार स्क्वायर फ्रेम में कौन से केस में मैग्नेटिक फील्ड सेंटर पे जीरो नहीं होगा। देखो यहाँ पे करंट डिवाइड होगी ना इस तरह से, तो यहाँ पे करंट जाएगी थ्री आई बाई फोर, है ना, और यहाँ पे करंट आएगी आई बाई फोर। अब देखो आई बाई फोर वाली कितनी साइड से, तीन साइड है ना, और आई बाई फोर वाली साइड की वजह से करंट किधर आएगा, डॉट में, है ना। तो इसका मतलब 3 तो आई बाई फोर वाली साइड की वजह से करंट आएगा, है ना, और ये आएगा डॉट में। और जो एक साइड है उसमें करंट थ्री आई बाई फोर है, ऐसी केवल एक ही साइड है और उसमें करंट आएगा क्रॉस में, उससे फील्ड आ रहा है क्रॉस में। तो तीन साइड का डॉट का फील्ड और एक साइड का क्रॉस का फील्ड आपस में वैल्यू वाइज इक्वल होगा, तो ये तो कट जाएगा। तो इसका मतलब यहाँ पे तो नेट जीरो आ जाएगा। और साथ में जो दो वायर है ना डायगोनल वाले, देखो ये वाले वायर के लिए भी सेंटर कहाँ पे है, वायर की लेंथ के अलोंग। जब कोई पॉइंट वायर की लेंथ के अलोंग होता है तो उस पर नेट फील्ड जीरो आता है। तो ये जो दो टर्मिनल्स निकले हुए ना, इन वाले वायर की वजह से भी जीरो ही फील्ड आएगा सेंटर पे। तो पक्की बात हो गई कि इसमें तो जीरो आ जाएगा। दूसरे वाले केस में देखो यहाँ पे करंट आई बाई टू और यहाँ करंट आई बाई टू। इस आई बाई टू के से फील्ड किधर आएगा, डॉट, इस आई बाई टू के से किधर आएगा, क्रॉस। तो इसका तो आ रहा है डॉट में और इसका आ रहा है क्रॉस में, है ना। तो ये तो डॉट में आएगा और ये क्रॉस में आएगा। तो इसका मतलब दो साइड डॉट वाली और दो साइड क्रॉस वाली, करंट दोनों में इक्वल है, तो यहाँ भी जीरो हो जाएगा। फिर इसमें देखते हैं अपन, यहाँ पे देखो ये दो साइड्स जो हैं इसमें करंट यहाँ से डिवाइड होगा, ये वापस वही थ्री आई बाई फोर और ये क्या हो जाएगा यहाँ पे, ये भी, अ, आई बाई फोर। तो देखो आई बाई फोर वाली तीन साइड और थ्री आई बाई फोर वाली एक साइड, ये तो आपस में कैंसिल कर देंगे फील्ड को। लेकिन यहाँ पे ध्यान रखना ये जो दोनों साइड्स हैं, ये वाली साइड और ये वाली साइड, इसकी वजह से ध्यान रखना नेट फील्ड जीरो नहीं आएगा, है ना, इस तीसरे वाले पॉइंट में। तो इसका मतलब तीसरे वाले नेट फील्ड जीरो नहीं आएगा। चौथे वाले में देखें तो इसका फील्ड किधर आएगा, देखो यहाँ से करंट दो हिस्सों में डिवाइड होगा, इधर से भी दो हिस्से डिवाइड होंगे, इन दोनों का तो जीरो हो जाएगा। अब ये जो टर्मिनल वाली साइड है, इस टर्मिनल वाली साइड की वजह से मैग्नेटिक फील्ड आएगा ऐसे डॉट में, और इस टर्मिनल वाली साइड की वजह से किधर आएगा, क्रॉस। देखो ये ऊपर है, पॉइंट नीचे ना, अंदर घूम जाएगा पॉइंट, इसकी वजह से आएगा क्रॉस। तो ये तो आपस में कैंसिल कर रहे हैं, ये भी आपस में कैंसिल कर रहे हैं, तो केवल ये थर्ड ऑप्शन बचा जिसमें मैग्नेटिक फील्ड पूरा कैंसिल नहीं होगा, है ना। ध्यान रखना सब तरह के वायर की वजह से देखना है, एक तो स्क्वायर का जो वायर है उसकी वजह से भी देखना है, और ये टर्मिनल वाले वायर, इन दोनों का फील्ड आपस में कैंसिल नहीं होगा, इस वजह से थर्ड अपना आंसर हो जाएगा जिसमें नेट फील्ड कभी जीरो नहीं बनेगा। इसमें कोई कंफ्यूजन? बाकी सब में नेट फील्ड जीरो आएगा, इन चार साइड की वजह से भी प्लस टर्मिनल्स की वजह से भी। ओके, तीसरा है कि दो कोएक्सियल कोइल्स है जिनकी रेडियस are और नंबर ऑफ टर्न एन है, एक ही करंट है आई, सेम डायरेक्शन फ्लो रही है और उनके बीच का डिस्टेंस टू आर है। तो मैग्नेटिक फील्ड बताना है सेंटर्स को मिलाने वाले पॉइंट लाइन के एकदम मिड पॉइंट पे। तो देखो ये पॉइंट है मिड पॉइंट, ये सी वन, ये सी टू, है ना, दोनों में करंट सेम डायरेक्शन में। तो देखो इसका फील्ड किधर आएगा, इधर, इसका भी किधर आएगा, इधर, तो बी वन भी इधर आएगा और बी टू भी इधर की तरफ ही बनेगा। तो बी वन बी टू दोनों को जोड़ दूं, और हमें पता है बी नेट जो है वो B one plus B two, B one और बी टू दोनों के लिए पॉइंट सिमेट्रिकल है ना, और सबको सिमेट्रिकल है, इसकी करंट और इसकी करंट इक्वल, ये डिस्टेंस are है और ये भी डिस्टेंस are है, दोनों की रेडियस भी आर है। तो इसका मतलब क्या होगा, एक कोइल का निकाल के उसको डबल कर दें फील्ड को, तो mu naught N I R square upon two R square plus X square, X की वैल्यू भी क्या है, आर के बराबर है, पावर थ्री बाई टू, है ना। बस ये फॉर्मूला आ गया, इसको सॉल्व कर लेंगे तो क्या आएगा, mu naught N I upon two root two R, तो mu naught N I upon two root two R मेरा सेकंड ऑप्शन हो गया इसका, ठीक है। तो इसमें ध्यान रखना सिमेट्री की वजह से दोनों कोइल्स के फील्ड को आपको ऐड करना पड़ेगा, इसमें कोई कंफ्यूजन है ना। तो 153 का 2 हो गया। आगे बढ़ते हैं 154 पे। ये बोल रहे हैं आर रेडियस का एक ठोस यानी कि सॉलिड सिलेंड्रिकल पाइप है, कर, इसमें करंट आई फ्लो हो रहा है, पाइप नहीं मतलब, अ, सिलेंडर है, और इसमें आई जो है वो तार में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो अंदर तार के अंदर सरफेस से एक्स डिस्टेंस, ध्यान रखना बेटा, अंदर बी इनका फॉर्मूला होता है mu naught I upon two pi R small R by capital R, ये फॉर्मूला होता है ना। अब इसमें अगर अपन देखें ये तार होता है सॉलिड, इसमें अपन स्मॉल are जो है वो कहाँ से मेजर करते हैं, एक्सिस से, लेकिन इसने एक्स डिस्टेंस कहाँ से दिए, सरफेस से दिए ना, तो स्मॉल are को रिप्लेस कर दो बस, mu naught I upon two pi R R minus X by R, ये आ गया। तो देखो ऐसा कौन सा ऑप्शन है अपना, ऐसा अपना ऑप्शन हो जाएगा एक भी नहीं है, तो इसमें अपना आंसर आएगा नन ऑफ दीज। 154 का फोर्थ आ गया, इसमें कोई कंफ्यूजन है ना, ठीक है। और इसको आप क्रॉस चेक भी कर सकते हो। देखो क्रॉस चेक कैसे करेंगे, देखो क्रॉस चेकिंग करो, अगर मान लो मैं सरफेस से x की value if x equals to R हो जाए, x इक्वल्स टू आर मतलब कहां हो जाएगा, मींस ऑन एक्सिस, हम एक्सिस पे आ चुके हैं और एक्सिस पे फील्ड कितना होता है, जीरो है ना, तो बी एक्सिस कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा ना, तो बी एक्सिस जीरो हो जाएगा। एक्स की वैल्यू आर पुट करके चेक करो किसमें जीरो आ रहा है, किसी में भी जीरो नहीं आ रहा है, तो इसका मतलब मेरा आंसर कौन सा है, इसमें तो इनफाइनाइट आ जाएगा, इसमें mu naught upon two four pi R आएगा, इसमें mu naught upon two pi R आएगा, तो तीनों में जीरो थोड़ी आ रहा है, जबकि हमें पता है एक्सिस पे जीरो होता है, तो आपका फोर्थ ऑप्शन बन जाएगा। देखो दो तरीके हैं, तो आप एक्चुअल तरीके से सॉल्व करके आंसर तक जाओ, या गलत ऑप्शन कौन सा है ढूंढ लो, है ना। तो यहाँ तीनों ऑप्शन गलत है, क्रॉस चेकिंग करके पता लग जाएगा, ओके। या फिर आप x की वैल्यू जीरो कर दो तो सरफेस पे आएगा, तो सरफेस पे इन दोनों में से कोई एक आंसर तो मैच कर जाएगा, मतलब दो ऑप्शन फिर भी बच जाएंगे, है ना। तो जैसे भी ये क्रॉस चेकिंग करके देख सकते हो, कोई इशू नहीं उसमें। और बाकी एक्चुअल तरीका भी आसान है, फॉर्मूला ध्यान रखना बी इन का, ठीक है। अगला है 155। 155 में एक ठोस, अ, सॉलिड सिलेंडर है, इसमें जो करंट है वो इसकी लेंथ के पैरेलल है, तो आपको बताना है क्या होगा। देखो किसी भी सिलेंडर में है ना करंट जो है वो इस तरह से जाती है, तो देखो मैग्नेटिक फील्ड का तो वेरिएशन हमें पता है ना, मैग्नेटिक फील्ड तो इस तरह से बढ़ के इस तरह से घटता है, ये तो है मैग्नेटिक फील्ड का वेरिएशन, मतलब मैग्नेटिक फील्ड तार के अंदर भी होता है और तार के बाहर भी होता है, बस एक्सिस पे जीरो होता है। तो एक्सिस के अलोंग मैग्नेटिक फील्ड जीरो है, ये बात सही है, है ना। अब इसमें सही उत्तर बताना है कि क्या होगा। देखो इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में बात करिए, इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में देखेंगे, कोई भी करंट कैरिंग वायर में हम बात करें तो करंट कैरिंग वायर में करंट फ्लो कब होता है, जब आप सेल कनेक्ट करते हो, सेल की वजह से पूरे तार के हर पॉइंट पे एक इलेक्ट्रिक फील्ड बनता है, पता है ना। इलेक्ट्रिक फील्ड बनता है तार के अंदर, बाहर इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा क्या होता है, जीरो। क्यों, कारण क्या है इसका, क्योंकि वायर जो है वो न्यूट्रल होता है। करंट कैरिंग वायर हमेशा ध्यान रखना बच्चों न्यूट्रल होता है। न्यूट्रल वायर में कभी भी बाहर कोई फील्ड नहीं आएगा। अंदर फील्ड किसकी वजह से आया, इस बैटरी की वजह से आया है। तो अभी देखो एक्सिस के अलोंग इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा, गलत, एक्सिस के अलोंग इलेक्ट्रिक फील्ड तो आ रहा है, है ना। एक्सिस मैग्नेट के ये कंडक्टर के बाहर इलेक्ट्रिक फील्ड नॉन जीरो होगा, गलत, इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है कंडक्टर के बाहर, ये भी गलत हो गया। तो आपका सेकंड सही है 155 में, कोई कंफ्यूजन। 156 की बात करते हैं। 156 में आपको प्रोटॉन, अल्फा और ड्यूट्रॉन सेम काइनेटिक एनर्जी के साथ मैग्नेटिक फील्ड में दिए हैं, आपको इनकी सर्कुलर पाथ की रेडियस का रेशियो बताना है। तो देखो आर बराबर क्या होता है, M V by Q B formula होता है। एम वी को रूट टू के एम लिख सकते हैं अपन, काइनेटिक एनर्जी और मोमेंटम का रिलेशन होता है। तो इसका मतलब आर, अब देखो काइनेटिक एनर्जी इन्होंने क्या दी हुई, सेम दी हुई है, तो आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाएगा, root of M by Q, है ना। अब हमें क्या बताना है, प्रोटॉन, अल्फा, ड्यूट्रॉन, है ना। प्रोटॉन का मतलब अगर मैं मास को एम, चार्ज को क्यू मानूं तो ड्यूट्रॉन के लिए मास कितना हो जाएगा, टू एम, चार्ज हो जाएगा क्यू। अल्फा के लिए mass four M, charge two Q, है ना। तो देखो प्रोटॉन के लिए क्या आएगा, root of M by Q. Deuteron के लिए, अल्फा के लिए, इसमें रेशियो कैसे निकालना अपन को, तो पहले अल्फा बीच में ना, ड्यूट्रॉन बाद में। तो अल्फा के लिए अपने पास आएगा फोर एम रूट में नीचे टू क्यू और इधर आएगा टू एम रूट में अपॉन क्यू। तो कितना आया, वन, टू बाहर आएगा तो ये भी वन हो जाएगा, टू से टू कट जाएगा और इधर root two, one one root two, मेरा आंसर आ गया थर्ड, है ना। काफी कॉमन क्वेश्चन है बेटा ये और इजी क्वेश्चन भी है नो डाउट। तो 156 का थर्ड क्वेश्चन, इसमें कोई कंफ्यूजन। 157 है ना, तो 156 में थर्ड ऑप्शन आ रहा है, बिल्कुल सिंपल सा फॉर्मूला है। 157 में आपको एक चार्ज पार्टिकल दिया है जिसका चार्ज क्यू है और मास एम है और इसमें यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में ये we velocity से एंटर करता है और मैग्नेटिक फील्ड की बाउंड्री से थीटा एंगल बना रहा है। तो पी क्यू के लेफ्ट साइड में कोई मैग्नेटिक फील्ड नहीं है, तो मैग्नेटिक फील्ड में ये कितनी डिस्टेंस कवर करेगा। देखो सबसे बढ़िया तरीका है क्रॉस चेकिंग कर लो इसको। कैसे, सपोज मान लो ये मैग्नेटिक फील्ड इस तरह से होता, पार्टिकल सपोज करो थीटा की वैल्यू 90 रखते हुए आता, ये थीटा मान लो 90 होता, तो पार्टिकल हाफ सर्किल पूरा करता ना। तो अगर पार्टिकल की थीटा 90 रखें तो डिस्टेंस क्या आएगी, हाफ सर्किल, हाफ सर्किल मतलब कि पाई आर, है ना। तो डिस्टेंस आएगी पाई आर, कब, जब थीटा की वैल्यू क्या हो 90 हो। पाई आर का मतलब होता है, पाई आर का मतलब होता है M V by Q B. अब देखो क्रॉस चेक करो, तो क्रॉस चेक कैसे करोगे, थीटा की वैल्यू 90 रखने में मेरा answer M V pi upon Q B आना चाहिए। तो थीटा 90 मतलब पाई बाई टू रखने पे मेरा आंसर पाई बाई टू रखूंगा तो मेरा answer pi M V by Q B आना चाहिए। तो यहाँ पाई बाई टू रखूंगा, टू से टू कट जाएगा। तो देखो इसमें देखो चेक करेंगे अपन two M V by Q B, theta को पाई बाई टू रखा, टू से टू कट गया, आ गया आंसर मेरा। तो देखो सबसे बढ़िया तरीका इसमें क्रॉस चेक ही करना है, है ना, तो अपना आंसर बन जाएगा, कोई इश्यू नहीं है, है ना। और ये तो क्रॉस चेक करके मैंने बता दिया, 57 का आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन, है ना, एक ही ऑप्शन मैच कर रहा है। और अच्छी बात यह है कि पहले ही ऑप्शन मैच कर रहा है, तो आपको ज्यादा ऑप्शन क्रॉस चेक नहीं करने पड़े। अब इसमें एक्चुअल तरीका जो होता है वो समझ लेना, ये तो क्रॉस चेकिंग समझा दी थी मैंने थीटा 90 के लिए। अब एक्चुअल तरीका क्या होगा, देखो ये पार्टिकल ऐसे जाके यूं जाएगा ना, तो ध्यान रखना जितने एंगल से आया है उतने एंगल से बाहर निकल जाएगा, ये बात समझ में आ रही है। तो अब इस डायग्राम को थोड़ा समझना, पार्टिकल यूं आया और यूं निकल गया, ये एंगल थीटा है, ये भी थीटा है। अब यहाँ एक ट्रायंगल बनाओ, इसका सेंटर जो है वो यहाँ बनेगा, ये थीटा है, ये 90 है, ये तो टेंजेंशियल लाइन है ना, ये तो ये लाइन टेंजेंशियल है, ध्यान रखना। तो ये 90 है, तो ये कितना हो जाएगा 90 माइनस थीटा, ये भी 90 minus theta, 90 minus theta, 90 minus theta, तो ये हो जाएगा 2 थीटा, ठीक है। और डिस्टेंस क्या होती है, रेडियस इनटू एंगल, है ना, एंगल क्या सेंटर पे, तो 2 थीटा, आर बराबर M V by Q B into two theta, बस। एंगल ध्यान रखना कौन सा वाला, सेंटर पे कितना एंगल बनाया, ये सर्कुलर पाथ ने सेंटर पे कितना एंगल बनाया वो हमें लेना है। तो ये इसका मेथड और ये इसकी ट्रिक, जो आपको सूट करे वो यूज करो, है ना। अब देखो इस लेवल पर आने के बाद इस तरह के क्वेश्चंस में आपको क्रॉस चेकिंग सीखनी चाहिए। क्रॉस चेकिंग सीखने से आपके मेथड में अगर ज्यादा लंबा टाइम लग रहा है एग्जाम में वो टाइम बच जाएगा, है ना बेटा। चलो तो 157 का फर्स्ट आ गया अपना। 158 की बात करते हैं। अब ये वापस देखो वही बात आ गई कि एक पार्टिकल जो है वो हेलिकल पाथ में मोशन कर रहा है, 45 इसका मैग्नेटिक फील्ड के साथ एंगल था, थीटा 45 दिया हुआ है, तो आपको पिच दिया हुआ है पी के बराबर है, तो आर पूछा है, ठीक है। देखो पी क्या होता है, पी होता है वेलोसिटी का cos theta component into time period, है ना। P V cos theta T, T होता है two pi M upon Q B, है ना। तो देखो ये हो जाएगा M V upon Q B into two pi cos theta. यहां पे अपने पास क्या आएगा, M V Q B, theta को 45 रखेंगे यहाँ पे, तो 45 जब यहाँ रखोगे तो ये आ जाएगा M V Q B two pi by root two, है ना। ये तो आ गया अपने पास पिच। अब आर क्या होता है, आर होता है M V sine theta upon Q B, यानी कि M V by root two upon Q B. अब M V by root two, तो देखो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, M V root two Q B, है ना, इंटू टू पाई। तो यहाँ से M V upon root two की भी वैल्यू क्या जाएगी, पी बाई टू पाई। ये आ गया बेटा answer P by two pi. Third answer आ गया मेरा 158 में। इसमें कोई कंफ्यूजन? फिर अगला आएगा अपना 159। 159 में क्या होगा, देखो इलेक्ट्रॉन जो है वो इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड में बिना डेविएट के गुजरता है और दोनों फील्ड परपेंडिकुलर है। इसका मतलब ये हुआ कि क्यूई ने किसको बैलेंस किया होगा, क्यूबीबी को, ठीक है। अब ये बोल रहे हैं कि मैग्नेटिक फील्ड आपने ऑफ कर दिया। देखो ऐसा तब होता है जब पार्टिकल इस तरह से जा रहा हो, है ना, मैग्नेटिक फील्ड मान लो क्रॉस में लग रहा हो, है ना, तो इस पे क्यूवीबी लगेगा ऊपर की तरफ, है ना, और इलेक्ट्रिक फील्ड मान लो नीचे की तरफ हो, ठीक है, ये मान लो इलेक्ट्रिक फील्ड है और ये मान लो मैग्नेटिक फील्ड है, तो क्यूई लगेगा नीचे की तरफ। अब क्यूई और क्यूबी आपस में कैंसिल हो जाते हैं, है ना। अब इन्होंने बोला कि आपने देखो पहले तो ये कैंसिल कर रहे थे, बाद में आपने क्या करा, आपने बोला कि वेलोसिटी एज it is है, है ना, हमने बी को जीरो कर दिया, बी को जीरो कर दिया तो क्यूबी तो हट जाएगा, बट इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से क्यूई तो लगेगा ना। अब क्यूई लगेगा तो पार्टिकल इस तरह से पैराबोलिक पाथ में मोशन कर जाएगा। जब फोर्स वेलोसिटी के परपेंडिकुलर हो और फोर्स कांस्टेंट भी हो तो ध्यान रखना मोशन पैराबोलिक होता है। जैसे अपन प्रोजेक्टाइल मोशन में हॉरिजॉन्टल थ्रो करते हैं ना, तो वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल होती है, पार्टिकल यूं जाता है, ठीक है। तो ये पैराबोलिक पाथ में आएगा, थर्ड सेकंड आंसर हो जाएगा 159 का। 160 का आएगा एक साइक्लोट्रॉन, एक बार इस सॉल्यूशन देख लेना वापस। 160 में आएगा एक साइक्लोट्रॉन से मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी ड्यूट्रॉन के लिए कितनी आती है, 40। देखो काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम कैसे निकालोगे आप, half M V max square, यही होता है ना। अब साइक्लोट्रॉन के लिए ध्यान रखना, जब साइक्लोट्रॉन में पार्टिकल ऐसे घूम घूम के आते हैं तो जब ये बाहर निकलेगा पार्टिकल, तो बाहर निकलते वक्त पार्टिकल की रेडियस किसके बराबर होती है, डी रेडियस के बराबर होती है। आर का फॉर्मूला क्या होता है, M V by Q B बराबर आर, ये आर मैक्स होता है, है ना। तो आर मैक्स कब होगा, जब वी मैक्स हो जाए, तो इसका मतलब वी मैक्स क्या हो जाएगा, हाफ एम, इधर लिखो Q B R by M. अब ऐसा नहीं कि आप ये फॉर्मूला रट के रखो, नहीं रटा हुआ कोई दिक्कत नहीं, देखो मैंने आपके सामने बेसिक फॉलो किया पूरा, है ना, और इसका स्क्वायर कर दो, है ना। तो देखो एम क्यू स्क्वायर ऊपर आएगा, B square R square upon two M. इसका मतलब काइनेटिक एनर्जी की जो मैक्सिमम वैल्यू है वो किस पे डिपेंडेंट है, क्यू स्क्वायर बाई एम पे। ये बात समझ में आ रही है। अब इन्होंने बोला कि आपने ड्यूट्रॉन के लिए अगर 40 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट है तो प्रोटॉन के लिए एनर्जी बताओ। एक चीज सेम होती है ड्यूट्रॉन में, ड्यूट्रॉन का जितना चार्ज होता है उतना ही प्रोटॉन का भी होता है, बस फर्क क्या है, मास ऑफ ड्यूट्रॉन जो होता है वो twice of mass of proton होता है। इसका मतलब जब हम प्रोटॉन लेंगे, ड्यूट्रॉन के बजाय प्रोटॉन लेंगे तो मास आधा हो गया ना। कंपेयर करें तो प्रोटॉन का मास, इसका मतलब प्रोटॉन का मास कितना है, ड्यूट्रॉन के मास का आधा। इसका मतलब काइनेटिक एनर्जी ऑफ प्रोटॉन क्या हो जाएगी, double kinetic energy of deuteron. भाई मास आधा हो गया और मास में इनवर्स प्रोपोर्शनलिटी है, तो मास आधा होगा, प्रोटॉन का मास ड्यूट्रॉन से आधा है ना, तो इसका मतलब, इसका मतलब काइनेटिक एनर्जी डबल होगी, डबल मतलब 40 का डबल 80 आ गया बेटा, है ना। इसमें कोई कंफ्यूजन? तो ये बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन, कंसेप्चुअली देखो रटने का कुछ भी नहीं है, और ले दे करके साइक्लोट्रॉन में यही तो फॉर्मूला होते हैं आपके। एक तो फॉर्मूला काइनेटिक एनर्जी का यहां से निकलता है और ये कंसेप्ट होता है। एक और साइक्लोट्रॉन में कंसेप्ट काम आता है फ्रीक्वेंसी का, कि जो एसी सोर्स यूज करते हैं उसकी फ्रीक्वेंसी और जो पार्टिकल यूज कर रहे हो उसकी फ्रीक्वेंसी इक्वल होती है। ये साइक्लोट्रॉन की थ्योरी, बस इसके अलावा कोई क्वेश्चन नहीं बनता, ठीक है। 161, 161 में देखो बहुत अच्छा सा क्वेश्चन है, काफी कॉमन है, है ना। जब भी हिस्टेरेसिस लूप बना होता है तो ध्यान रखना जो लूप में एरिया अंडर कर्व ज्यादा होता है उसमें लॉस भी ज्यादा होता है, मतलब उस मटेरियल को मैग्नेटाइज करना, डीमैग्नेटाइज करना दोनों मुश्किल होते हैं, है ना। और इसका हम ये भी बोल सकते हैं कि जिसमें एरिया ज्यादा उसमें मैग्नेटाइजेशन डीमैग्नेटाइजेशन मुश्किल से हो रहा है, मतलब एक बार मटेरियल मैग्नेटाइज हो गया तो दोबारा वापस डीमैग्नेटाइज आसानी से नहीं होगा। मतलब ऐसे मैग्नेट को हम परमानेंट, ऐसे मटेरियल को परमानेंट मैग्नेट बनाने के हम काम में ले सकते हैं। तो अब देखो ए और बी में, ए के लिए तो देखो बी का एरिया ज्यादा आ रहा है, है ना, ए का एरिया कम आ रहा है, तो हमें पता है एरिया किसका ज्यादा है, बी का ज्यादा है किससे, एरिया ऑफ ए से। एरिया बी का ज्यादा है, इसका मतलब कंफर्म है कि बी वाला जो है वो क्या बन जाएगा, स्टील, है ना। ध्यान रखना ये बी के लिए ये स्टील के लिए होता है ऐसा ग्राफ, और ये किसके लिए होगा, सॉफ्ट आयरन के लिए, सॉफ्ट आयरन। और ध्यान रखना स्टील और सॉफ्ट आयरन दोनों फेरोमैग्नेटिक होते हैं, है ना। बीएच ग्राफ देखो, ऑप्शंस देखे ना तो हमें पता लग रहा है कि पैरामैग्नेटिक और डायामैग्नेटिक, है ना, और एक में दिया है पैरामैग्नेटिक और फेरोमैग्नेटिक। तो देखो इस केस में एरिया जो है वो किसका ज्यादा है, एरिया जो है वो ए का कम है, बी का ज्यादा है, मतलब बी क्या होगा, बी होगा स्टील, है ना, और स्टील बी है तो बी स्टील है, मतलब कि ए, ए का पहले बताना ना, तो ए तो हो गया soft iron, B steel, third answer अपना करेक्ट हो गया। इसमें कोई कंफ्यूजन, सॉफ्ट आयरन इस पे सॉफ्ट आयरन मतलब ए ग्राफ इसका लिए बनेगा और स्टील मतलब बी ग्राफ इसके लिए बनेगा, ठीक है। तो आपका 161 का क्या होगा, थर्ड। फिर आते हैं अपन 162 पे। 162 में आपको फाई दिया हुआ है और रेजिस्टेंस दिया है, 3 सेकेंड पे ईएमएफ और करंट पूछा है। बिल्कुल आसान होता है बेटा, है ना। ईएमएफ क्या होता है, D phi by D T, है ना, d phi by d t. तो देखो इसमें इसका डिफ्रेंसिएशन करोगे तो टू टी स्क्वायर का टू टी, फोर टी का वन और वन का जीरो। आगे डिफ्रेंसिएशन, तो ये तो ई एम एफ सॉल्व करने पे कितना आ जाएगा, फोर टी प्लस फोर, है ना। करंट क्या हो जाएगा, ई एम एफ बाई रेजिस्टेंस, है ना, तो four T plus four divide by point five, point five मतलब कि वन बाई टू, तो ये जाएगा एट टी प्लस एट, ठीक है। तो अब इस केस में ई एम एफ कितना हो जाएगा, ई एम एफ, अब टाइम की वैल्यू कितनी रखनी है, तीन सेकेंड, तो फोर थ्री ये आएगा सिक्सटीन। अब देखो इसमें एक चीज समझना, ई एम एफ जो है ना उसमें फॉर्मूला में एक माइनस साइन आता है, है ना, और यहाँ माइनस में ऑप्शन दिए हुए हैं, तो आपको माइनस पुट करते हुए सॉल्व करोगे तो आपका आंसर क्या बन जाएगा बेटा, माइनस सिक्सटीन। आई क्या हो जाएगा, एट थ्री प्लस एट माइनस में आ जाएगा, है ना, तो माइनस में आएगा तो आपका आंसर बन जाएगा थर्टी टू, माइनस थर्टी टू, ठीक है। अब माइनस तो नहीं दिया भाई, करंट में तो माइनस का मतलब क्या डायरेक्शन होता है, एंटी क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज, तो ठीक है आपका वैल्यू वाइज थर्टी टू हो गया है ना। कोई कंफ्यूजन इसमें? आगे बढ़ते हैं अपन। तीन, अ, चार ओरिएंटेशन आपको दिए हुए हैं, आपको बोल रहे हैं किस केस में डायपोल मोमेंट मैक्सिमम होगा। देखो दो मैग्नेट के डायपोल मोमेंट जब आपको निकालना होता है तो आपको इंडिविजुअल डायपोल मोमेंट अगर पता हो और दोनों मैग्नेट के तो इक्वल है ना, तो two M cos theta by two, दो इक्वल वेक्टर का एडिशन, दो इक्वल वैल्यू के वेक्टर का एडिशन इस तरह से करते हैं, है ना, याद है ना फॉर्मूला वेक्टर एडिशन का है अपने पास, आर बराबर two A cos theta by two, वही फॉर्मूला है, ठीक है, ए की जगह एम लिख दो। अब इसमें थीटा कितना है, और हमें ये पता है कि अगर थीटा मिनिमम हो, है ना, थीटा जितना घटेगा ध्यान रखना आर उतना ही बढ़ेगा, आर मतलब नेट मैग्नेटिक मोमेंट बढ़ेगा। तो यहां थीटा कितना है 90, देखो एक मोमेंट इधर है, एक मोमेंट इधर है, यहां एक इधर है, एक इधर है, तो थीटा कितना हो जाएगा 180। इसमें थीटा कितना दिया हुआ है 30, और इसमें थीटा कितना दिया है 60। अब बताओ मिनिमम थीटा किसमें 30 डिग्री, तो इसका मतलब मिनिमम जो है वो इसमें है, और मैक्सिमम किसमें आएगा, मैक्सिमम तब आएगा जब थीटा 180 पे तो पूरा कैंसिल हो जाएगा, है ना, तो मैक्सिमम निकालना है, मैक्सिमम अपना 30 डिग्री पे आ जाएगा, है ना। तो ध्यान रखना थीटा मिनिमम मतलब कि आर मैक्सिमम, यानी कि मैग्नेटिक मोमेंट मैक्सिमम। तो अपना आंसर क्या आ जाएगा सी, थर्ड ऑप्शन 163 का, तो 163 का थर्ड। इसमें कोई कंफ्यूजन?
164 में आपको बोल रहे हैं इलेक्ट्रॉन जो है वो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड में बिना मोशन, बिना डेविएट हुए मोशन कर रहा है, तो ई बी और वी में रिलेशन बताना है। तो ई बराबर क्या होता है, क्यू ई बराबर क्यू वी बी कैंसिल होंगे तभी तो बिना डेविएट हुए चलेगा, यानी कि ई बराबर वी बी, तो आपका ई बराबर बी वी, थर्ड ऑप्शन 164 में। इसमें कोई कंफ्यूजन? 165 में बोल रहे हैं कि किसी भी अर्थ के इक्वेटर पर, सॉरी मैग्नेटिक इक्वेटर पर, है ना, डाइपोल मोमेंट, ये एंगल ऑफ डिप कितना होता है। देखो मैग्नेटिक इक्वेटर का मतलब क्या होता है समझना, ये आपके पास अर्थ है, ये अपने पास ज्योग्राफिकल एक्सिस है, ये मैग्नेटिक एक्सिस होती है, है ना। अब मैग्नेटिक एक्सिस और उसके परपेंडिकुलर, मैग्नेटिक एक्सिस ये है ना, तो इसके परपेंडिकुलर क्या आएगा, मैग्नेटिक इक्वेटर आएगी। तो मैग्नेटिक इक्वेटर जो है वो इस तरह से बना देता हूं मैं, ये मैग्नेटिक इक्वेटर और ये क्या है, ज्योग्राफिकल इक्वेटर। तो ज्योग्राफिकल इक्वेटर और ये मैग्नेटिक इक्वेटर, ठीक है। अब मैग्नेटिक इक्वेटर ऑलमोस्ट अपन ज्योग्राफिकल इक्वेटर पे ही मान लेते हैं अप्रोक्स, है ना, या ना भी मानो कोई दिक्कत नहीं। अब देखो इसका फील्ड जो है ना, ये इधर होता है साउथ पोल, इधर होता है नॉर्थ पोल, है ना, किसका, मैग्नेट का। तो इसका फील्ड यूं ऐसे बाहर निकला था, थ्री डी में सोचना, तो देखो लाइन यूं निकली, यूं निकली, फिर इधर ऐसे बाहर। अब ये इस मैग्नेट के पैरेलल है, है ना, मैग्नेट के पैरेलल होना मतलब कि अर्थ सरफेस के भी पैरेलल होना। तो इक्वेटर पे जो बी होता है parallel to earth surface, earth surface पर अगर ये पैरेलल है तो ऑब्वियस सी बात है डेल्टा क्या आ जाएगा, जीरो, है ना। ध्यान रखना अर्थ सरफेस के पैरेलल होता है मैग्नेटिक फील्ड, और अर्थ सरफेस के पैरेलल मतलब हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में होगा फील्ड, है ना। इसका मतलब हम ये बोल सकते हैं कि जो वर्टिकल कंपोनेंट है वो तो जीरो हो जाएगा। तो टेन डेल्टा क्या होता है, टेन डेल्टा होता है बीवी बाई बी एच, और बीवी अगर जीरो हो तो टेन डेल्टा जीरो आएगा, मतलब कि टेन डेल्टा जो है वो जीरो बन जाएगा इस केस में। तो ध्यान रखना मैग्नेटिक फील्ड जो है, है ना, मैग्नेटिक इक्वेटर पे हमेशा अर्थ सरफेस के पैरेलल होता है। अगर वो बोलते एंड्स पे, ये जो एंड्स है ना मैग्नेट के, मतलब अर्थ के पोल, अर्थ के पोल पे डिप एंगल पूछता, तो ध्यान रखना अर्थ के पोल पे जो मैग्नेटिक फील्ड है वो वापस मैग्नेट में एंटर करता है, मतलब सरफेस के परपेंडिकुलर हो जाएगा, है ना। तो उस केस में डिप एंगल 90 आता, कहां पे, पोल पे। तो ध्यान रखना पोल अगर बोलते तो डिप एंगल 90 आता, अभी इक्वेटर बोला है तो डिप एंगल जीरो आएगा। 165 में अपना आंसर हो जाएगा 1। 166 की बात करते हैं। 166 में आपको पोटेंशियल एनर्जी का डिक्रीजिंग ऑर्डर बताना है। पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है minus of M B cos theta. M जो है वो आपको इस एन केप्स के थ्रू डायरेक्शन बता रखी है। तो देखो इसमें एंगल कितना है 180, इसमें एंगल कितना है 90, है ना, इसमें एंगल कितना है लेस देन 90 और इसमें एंगल कितना है ग्रेटर देन 90। अब हमें पता है एंगल जितना बड़ा होगा एनर्जी उतनी ही ज्यादा होगी, तो हाईएस्ट एनर्जी किसमें होगी, वन में, हाईएस्ट एनर्जी वन में होगी। अब वन के अपने पास तीन ऑप्शन दिए हुए हैं, है ना। फिर उसके बाद उससे कम एनर्जी किसमें होगी, जिसमें एंगल थोड़ा कम हो रहा है, मतलब कि फोर, तो वन के बाद फोर, तो अपना थर्ड ऑप्शन आ गया, ठीक है। तो 166 में आएगा आपका थर्ड ऑप्शन, ठीक है। और सबसे कम किसमें होगी, जिसमें एंगल सबसे कम बन रहा है, मतलब कि थर्ड आंसर, तो थर्ड में सबसे कम आ जाएगी, सेकंड में बीच में आ जाएगी, ठीक है। तो ध्यान रखना जैसे जैसे थीटा, मतलब अनस्टेबल इक्विलिब्रियम जो होता है ना, ये बेसिकली अनस्टेबल इक्विलिब्रियम होता है, है ना, ये होता है अनस्टेबल, और इसमें स्टेबल इक्विलिब्रियम तो कर दिया नहीं, ये अनस्टेबल इक्विलिब्रियम वाली पोजीशन है। अनस्टेबल में एनर्जी हमेशा मैक्सिमम होती है, ठीक है। अगला आता है 167। 167 में आपको एक मैग्नेटिक फील्ड जो है वो 10 टेस्ला पर सेकंड की रेट से घट रहा है और सोर्स 30 वोल्ट जो है वो लगा रहा है। तो आपको बताना है कि डायरेक्शन ऑफ करंट क्या होगी। देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। एक तो सोर्स अपन ने पहले लगा दिया, दूसरा मैग्नेटिक फील्ड जो बाहर की तरफ है वो कम भी हो रहा है। अब बाहर की तरफ अगर मैग्नेटिक फील्ड कम होगा तो इंड्यूस्ड जो वोल्टेज आएगा वो इस मैग्नेटिक फील्ड को सपोर्ट करता हुआ आएगा। फील्ड बाहर की तरफ है तो इंड्यूस्ड करंट जो इंड्यूस्ड वोल्टेज की वजह से आना चाहेगी वो इस फील्ड को सपोर्ट करेगी, मतलब इंड्यूस्ड वोल्टेज जो है वो अपनी करंट कैसे फ्लो करवाना चाहेगा, क्लॉक एंटी क्लॉकवाइज, ताकि उसका फील्ड बाहर आ जाए। तो ये इंड्यूस्ड करंट ऐसे आ रही है, मतलब कि इंड्यूस्ड वोल्टेज इस तरह से बनेगा इसमें, तभी तो अपनी करंट ऐसे फ्लो करवा सकता है। तो इसका मतलब ई इंड्यूस्ड जो हो जाएगा वो हो जाएगा D phi by D T, area into D B by D T. Area कितना दिया हुआ है, एरिया दिया हुआ है, इसमें आपको वन दे दिया, D B by D T दे दिया टेन, तो टेन वोल्ट का वोल्टेज ये है, तो इसका मतलब टेन वोल्ट। अब देखो ये टेन वोल्ट चाह रहा है अपनी करंट ऐसे फ्लो करवाना, लेकिन एक थर्टी वोल्ट जो ऑलरेडी लगा हुआ है वो भी तो अपना काम करेगा, ये थर्टी वोल्ट अपनी करंट ऐसे फ्लो करवा देगा। अब बताओ डोमिनेटिंग कौन है, डोमिनेटिंग तो थर्टी वोल्ट है, तो इसका मतलब आई नेट क्या आ जाएगा, E net by R. E net कितना हो जाएगा, thirty minus ten by R कितना दिया बेटा आपको, पांच, तो ये आपका आंसर आ जाएगा चार एम्पियर। अब चार एम्पियर की डायरेक्शन क्या आएगी, थर्टी वोल्ट अपनी करंट डोमिनेटिंग रखेगा ना, तो थर्टी वोल्ट की वजह से डायरेक्शन आएगी क्लॉकवाइज, तो four ampere clockwise, second option मेरा सही बन रहा है। देख लो बेटा इसमें कोई कंफ्यूजन। 167 का टू हो गया। आगे बढ़ते हैं 168 पे। 168 में आपको एक स्विच बंद कर दिया गया है टी बराबर जीरो पर, आपको इसमें टाइम के साथ वेरिएशन बताना है। हमें पता है टाइम के साथ वेरिएशन देखें तो वी एल जो है भाई इंडक्टर टाइम के साथ इनफाइनाइट टाइम बाद शॉर्ट हो जाता है, शॉर्ट वाले में कोई ड्रॉप आएगा क्या? नहीं आएगा। तो वीएल किस तरह से होता है, E E to the power minus of T upon L by R, time constant. Current जो है वो ग्रो करती है, तो करंट का वेरिएशन क्या जाएगा, आई बराबर I steady state one minus E to the power minus T upon L by R, ये आ गया। तो वी एल आई दोनों आ गए। तो अब इसमें आपसे पूछा है ई क्या है, ई है इंड्यूस्ड ईएमएफ। इंड्यूस्ड ईएमएफ किसमें आता है, इंडक्टर में। तो ईएमएफ जो है ई ये रहा, इंड्यूस्ड ईएमएफ तो टाइम के साथ क्या होगा, कम होगा, करंट जो है वो टाइम के साथ बढ़ेगी, है ना। तो इंड्यूस्ड ईएमएफ टाइम के साथ कम होगा, करंट बढ़ेगी, तो कम होने वाला ग्राफ है कि मेरा ये आ गया थर्ड आंसर। तो 168 का क्या हो जाएगा, थर्ड। इसमें कोई कंफ्यूजन? अगला आता है 169। 169 में ई टेन दिया हुआ है, आर वन दिया है, आर वन टू टू दिया हुआ है, आर थ्री थ्री दिया हुआ है। तो एस क्लोज करने के बाद, जस्ट बाद, है ना, देखो जस्ट बाद बोला है, है ना, इमीडिएटली आफ्टर, तो जस्ट आफ्टर ध्यान रखना एल जो है वो हमेशा क्या होता है, ओपन होता है। तो एल को तो ओपन कर दो, ये तो कट गया, तो ये भी कोई काम का नहीं है, इसका मतलब ये भी यूजलेस हो गया, तो सारी करंट इधर आएगी, इसका मतलब I one I to तो इक्वल आएँगे, लेकिन I three zero आएगा। I three zero केवल एक ही ऑप्शन में दिया हुआ है, तो सॉल्व मत करो फिर। देखो I three zero एक ही ऑप्शन में दिया हुआ है, मतलब कि पक्का वो सही है, और I one I two equal है, तो मेरा सेकंड ऑप्शन सही है। मन की शांति के लिए सॉल्व कर देता हूं मैं, I one equals to I two बराबर E by R one plus R two. E कितना है बेटा इसमें दस, आर वन कितना है, आर वन है एक टू, तो दस बटा तीन, तीन पॉइंट तीन तीन, तो आपका सेकंड आंसर आ गया 169 में। कोई कंफ्यूजन बेटा? बस इतना ध्यान रखना कि जस्ट आफ्टर बोला जाए तो एल को ओपन करते हैं, जस्ट आफ्टर में सी को शॉर्ट करते हैं ना। अब मैं एक बार समराइज कर देता हूं, टी बराबर जीरो पे इस तरह के सर्किट जब भी आते हैं, टी बराबर जीरो पे एल तो ओपन होता है, सी शॉर्ट होता है, ठीक है। टी इनफाइनाइट के बाद एल जो है वो शॉर्ट होगा और सी ओपन होगा, ये ध्यान रखना बेटा। ये चीजें काफी कॉमनली पूछी जाती है इसलिए, है ना, तो ध्यान रखना इस चीज को। अगर ये इनफाइनाइट टाइम बाद पूछते, इनफाइनाइट टाइम बाद पूछते तो हम इस एल को शॉर्ट कर देते, फिर आर थ्री और are to parallel में आ जाते और ये आर वन उसके साथ सीरीज में आ जाता, ठीक है, इस तरह से। चलो 170 बेटा आपको बोला है कि एक मैग्नेट जो है वो कोयल से दूर जा रही है। लेंज ने क्या बोला है, जिस वजह से फ्लक्स चेंज हो उस वजह को अपोज करो। कोयल का फ्लक्स चेंज क्यों हो रहा है? क्योंकि मैग्नेट दूर जा रही है। मैग्नेट का कौन सा पोल दूर जा रहा है? नॉर्थ भी जा रहा है, साउथ भी जा रहा है, पर कोयल के पास कौन है? नॉर्थ। तो कोयल चाहेगी कि नॉर्थ दूर ना जाए, मतलब कोयल खुद क्या बन जाएगी? साउथ फेस, है ना। मतलब मैग्नेट की तरफ देखने से ही लगेगा कि कोयल जो है वो साउथ बन चुकी है। अब ये कोयल साउथ बन के इस नॉर्थ को क्या करेगा? अट्रैक्ट। तो इसको एक्सेलरेशन किधर मिलेगा? इधर। तो एक्सेलरेशन किधर आया? राइट साइड। तो लेफ्ट वाले तो ऑप्शन गलत कर दो, है ना, एक्सेलरेशन लेफ्ट जहां है वो गलत कर दो, तो एक्सेलरेशन राइट साइड आ गया। अब इसकी वजह से देखो ऑब्जर्वर जो है वो कहां बैठा है? मैग्नेट की तरफ ही बैठा है, है ना। देखा ना, मैग्नेट की तरफ से देखने अपन, तो मैग्नेट की तरफ से देखने पे इस ऑब्जर्वर को करंट क्या दिख रही है? साउथ। साउथ मतलब करंट होती है क्लॉकवाइज, है ना भाई। कोई भी कोयल का फेस अगर आपको साउथ दिखता है तो ध्यान रखना क्लॉकवाइज, और नॉर्थ मतलब एंटी क्लॉकवाइज। ये हम ध्यान रखना बेटा, ये बहुत काम की चीज है। तो हमें मैग्नेट की तरफ देखने से क्या दिख रहा है? साउथ, मतलब ऑब्जर्वर को क्या दिखेगा? साउथ, मतलब क्लॉकवाइज करंट। तो मेरा आंसर क्या हो जाएगा? थर्ड ऑप्शन, ये 170 का थर्ड। बच्चों अगला आता है 170। 170 आपको बोला है कि एक लूप को हम मूव करवा रहे हैं, तो आपको बताना है इसमें इंड्यूस्ड ईएमएफ जो है वो कितना आएगा। तो देखो ये डिस्टेंस कितनी है इस साइड की, x minus A by two, भाई ये ए बाई टू और ये भी ए बाई टू, और ये वाली क्या आ जाएगी x plus A by two. यहाँ फील्ड मान लेते हैं बी वन और यहाँ मान लेते हैं बी टू। तो बी वन बी टू देखो किस तरह से आएगा, फील्ड जो है इस वायर का किधर आएगा, वायर में करंट ऐसे है तो फील्ड आएगा क्रॉस में, क्रॉस में फील्ड आएगा तो बी वन भी क्रॉस में है, बी टू भी क्रॉस में है, तो वेलोसिटी इधर फील्ड अंदर, तो पॉजिटिव पोलैरिटी किधर बनेगी ईएमएफ की, इस तरफ, तो ये बन जाएगा ई वन, ये बन जाएगा ई टू। पर देखो ये दोनों अपने अपने करंट को एक दूसरे का अपोजिट फ्लो करवाना चाह रहे हैं, तो जीतेगा कौन? ई वन। क्यों? क्योंकि ई वन पे मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा है ना बी वन, तो नेट ईएमएफ आ जाएगा आपके पास E one minus E two, ये हो जाएगा B one minus B two L V, भाई एल वी दोनों में कॉमन आएगा। बी वन कितना है, mu naught I upon two pi x minus A by two, mu naught I upon two pi x plus A by two L V. इसको और सॉल्व करेंगे तो देखो mu naught I two pi L V बाहर, x minus of A by two x plus A by two. अब इस ब्रैकेट को सॉल्व कर लो, बाकी जो तो कांस्टेंट है ना, तो ये ब्रैकेट को सॉल्व करोगे तो देखो इसमें क्या आएगा, है ना, X minus A by two है ना, इधर आ जाएगा x plus A by two minus में x minus A by two. तो नीचे क्या आएगा आपके पास, इसको मैं ऊपर कर रहा हूँ सोल्व, ऊपर तो बच जाएगा मेरे पास ए, नीचे आ जाएगा x square minus A square by four, है ना। अब फोर को बाहर निकालोगे तो देखो ये आ गया ना अपने पास, इसमें टू को बाहर निकाल लो तो आपके पास two x minus A two x plus A बन जाएगा, फोर्थ ऑप्शन आ जाएगा इसका, है ना। तो 171 का फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, इसमें कोई कंफ्यूजन। 172 की बात करते हैं। बी जो मैग्नेटिक फील्ड है वो K one minus K two है और आर रेडियस के एक लूप पे परपेंडिकुलर लगाया गया है, रेजिस्टेंस आर है। तो जिस इंटरवल में बी जीरो होता है उसमें टोटल कितना चार्ज आया, ठीक है। तो देखो टी बराबर जीरो पे मैग्नेटिक फील्ड कितना है, बी वन बराबर के वन, फिर टी टाइम बाद मैग्नेटिक फील्ड हो गया जीरो, चार्ज कितना आया, तो चार्ज डेल्टा क्यू कैसे निकालते हैं बेटा, डेल्टा क्यू निकालते हैं हम डेल्टा फाई बाई are से। डेल्टा फाई मतलब कि B one minus B two into area divide by this K minus zero into area by R. Area क्या हो जाएगा, एरिया, अब देखो इसमें आपको एरिया जो है ना, इसमें लूप की रेडियस ए दिया हुआ है, तो रेडियस ए है तो एरिया कितना आएगा, पाई ए स्क्वायर, यानी कि पाई इंटू टू स्क्वायर, यानी कि फोर पाई तो ये आ गया, रेजिस्टेंस आ गया पाई, के वन की वैल्यू टू है, two minus zero four pi upon pi, चार और दो आठ, ये आपका आंसर आ गया बेटा, आठ कुलम चार्ज फ्लो होगा थर्ड ऑप्शन 172 में, इसमें कोई कंफ्यूजन। फिर आता है 173, 173 का फोर्थ ऑप्शन इसमें देखते हैं क्या आता है। एक एल लेंथ का और आर रेजिस्टेंस का वायर है जिसमें we velocity से मूव कर रहा है, तो लूप में इंड्यूस करंट क्या होगी। देखो इसमें बिल्कुल सिंपल है, जब ये लूप मोशन कर रहा है तो इसकी इन दो साइड में तो ईएमएफ आएगा और इन दो साइड में ईएमएफ जीरो आएगा। अब ये ईएमएफ कितना आएगा, बीएलवी, ये भी कितना आएगा बीएलवी। भाई यहाँ तो मैग्नेटिक फील्ड यूनिफॉर्म है ना, जो पिछला वाला क्वेश्चन था अपना ये वाला, इसमें तो बी वन बी टू अलग अलग थे क्योंकि डिस्टेंस अलग अलग थी, तो यहाँ बी वन बी टू अलग अलग थे इसलिए ईएमएफ ई वन ई टू आए, जबकि इस वाले क्वेश्चन में थोड़ी ई वन ई टू अलग अलग आ रहे हैं, ई वन ई टू सेम आ रहे हैं, तो दोनों करंट अपोजिट में फ्लो करवाना चाहेंगे तो कैंसिलेशन हो जाएगा। इसका मतलब यहाँ पे करंट क्या आएगी, जीरो, 173 में, ठीक है। 174, 174 में आपको यहाँ पे क्वालिटी फैक्टर बताना है सर्किट का, है ना। तो क्वालिटी फैक्टर जो है वो देखो, अब देखो ये रेजोनेंस ग्राफ दिया हुआ है ना, इसको समझना यहाँ पे। इस ग्राफ का पीक कितने पे आ रहा है, 7 पे, पीक आ रहा है लगभग 1 से थोड़ा ऊपर, तो हाफ पावर फ्रीक्वेंसी भी लगभग 0.5 से थोड़ी ऊपर आएगी, ये हाफ पावर फ्रीक्वेंसी आएगी, है ना। अब ये है 3, ये है 4 और ये लगभग कितना आ रहा है 4.5, है ना। ये है 9, ये 10, तो ये लगभग आएगा 9.5 और ये 4.5, ठीक है। अब क्वालिटी फैक्टर का सिंपल सा फॉर्मूला होता है, क्वालिटी फैक्टर Q बराबर F R upon delta F. F R resonance frequency कितनी है 7, डेल्टा एफ बैंडविड्थ कितनी है 9.5 माइनस 4.5, तो सेवन बाई फाइव, वन पॉइंट फोर आपका आंसर आ गया, फोर्थ ऑप्शन। तो सिंपल आपको ये देखना है कि क्वालिटी फैक्टर जो है वो होता है resonance frequency divide by bandwidth. Bandwidth किसको बोलते हैं, वो फ्रीक्वेंसी जहां पे पावर जो है वो आधी हो जाए, ठीक है, इसमें कोई कंफ्यूजन, ठीक है, तो ये आपका आंसर बन जाएगा इसका। अगला आता है 175। 175 में बोला है कि एलसीआर सर्किट है जिसका रेजिस्टेंस 100 ओम है, 400 वोल्ट और कोण एंगुलर फ्रीक्वेंसी 300 है। जब केवल कैपेसिटर हटाते हैं तो वोल्टेज जो है वो करंट से, अ, करंट जो है वोल्टेज से 60 डिग्री पीछे चल रहा है। कब, जब आपने सी रिमूव किया, सी रिमूव किया तो इसका मतलब फाई जो है वो वैल्यू वाइज 60 आ रहा है, है ना। तो टेन फाई क्या होता है, एक्सएल बाई आर, ठीक है, उस हिसाब से देख लेंगे। तो आपके पास एक्सएल कितना आ जाएगा, रूट थ्री आर, भाई टेन फाइव मतलब कि टेन सिक्सटी लिखेंगे ना यहाँ पे, तो रूट थ्री आ जाएगा। फिर जब आपने एल रिमूव किया तो एल रिमूव किया तो भी आपको बोल रहा है कि करंट जो है वो अभी आगे चल रही है, है ना भाई, यहाँ पर मोड लगाते हैं वैसे। तो फाइव जो है वो पहले तो सी रिमूव किया तो माइनस सिक्सटी था ना, अब प्लस सिक्सटी आ जाएगा। तो भी टेन फाइव जो अपन मोड में लिखेंगे एक्स सी बाई are लिखेंगे ना, तो वो कितना हो जाएगा अपने पास, भाई इसका मोड लगा दो इसमें भी, तो इस वजह से टेन सिक्सटी, तो ये कितना आ जाएगा एक्स सी बराबर रूट थ्री आर। देखो एक्सएल और एक्सी बराबर है, दोनों केस को सॉल्व किया तो एक्सएल और एक्सी बराबर है, इसका मतलब क्या हो जाएगा रेजोनेंस, रेजोनेंस कंडीशन है ना ये तो। तो रेजोनेंस कंडीशन में बोल रहे हैं कि जब तीनों कंपोनेंट लगे हुए हैं तो एवरेज करंट और पावर लॉस बताओ। तो देखो तीनों कंपोनेंट जब लगे हुए हैं तो पावर एवरेज क्या हो जाएगा, V R M S into I R M S, है ना। अब पहले I R M S में निकाल लो, तो I R M S क्या आएगा, V R M S by Z, और हमें पता है इंपिडेंस क्या होता है, आर के इक्वल होता है ना, तो 400 जेड मतलब आर यानी कि 100, करंट आएगा 4, ये करंट आ गया 4 के बराबर। पावर क्या आएगा, V R M S 400, I R M S 4, cos phi तो 1 होता ही है रेजोनेंस के केस में, तो ये आ जाएगा 1600। तो अपना फोर्थ ऑप्शन आ गया बेटा 175 का फोर्थ। कोई कंफ्यूजन इसमें? अगला आता है 176। 176 में ध्यान समझना, करंट है फेज वाइज आपको ऐड करना है ना। ये देखो एसी सर्किट में ही तो करंट का फेज लिखते हैं अपन, तो एसी सर्किट में अब आपके पास देखो दो तीन करंट आपको दी गई है, एक तो करंट है 3 जिसका फेज है 0 डिग्री। कॉस का मतलब क्या होता है, कॉस का मतलब होता है 4 साइन ओमेगा टी प्लस 90, इसका मतलब 4 वाली करंट का फेज कितना है, 90 डिग्री है, तो दोनों के बीच में रिजल्टेंट एंगल कितना हो गया, 90 हो गया ना। तो रिजल्टेंट क्या आएगा, आई बराबर root of A square plus B square से निकालेंगे तो आई नेट बराबर root of I one square plus I two square, I one square I two square कितना हो जाएगा, 3 स्क्वायर प्लस 4 स्क्वायर कितना हो गया, 5। अब कई बच्चे क्या देखते हैं कि sir I one I to में तो एंगल जो है वो 180 दिख रहा है, भाई तार का एंगल नहीं लेना है अपन को, अपन को फेज एंगल लेना है। ध्यान रखना यहाँ पे जो ये एंगल है ये डेल्टा फाई है जो कि 90 डिग्री के इक्वल है, ये फेज एंगल है करंट का, है ना। तो करंट का फेज एंगल 90 है तो नेट एम्पलीट्यूड आएगा 5, सब में 5 दिया हुआ है, चलो इधर तो बच गए। अब फेज निकालो तो ये फाई नेट कितना आएगा, टेन इनवर्स फोर बाई थ्री, तो फाई कितना हो जाएगा 53 डिग्री, तो sine omega T plus 53 first option आ गया मेरा 176 का। इसमें कोई कंफ्यूजन बेटा, है ना? तो ध्यान रखना इसमें आपको फेजर एडिशन, जैसे आप एसएचएम का एडिशन करते हो ना, एसएचएम का सुपरपोजिशन करते हो, वेव का सुपरपोजिशन करते हो, वैसे ही इसको करना है। इसमें कोई कंफ्यूजन? अगला आता है 177। 177 में बोल रहे हैं कि एंगुलर फ्रीक्वेंसी ओमेगा 1 बाई टी है, तो आपको जेड बताना है, ठीक है। तो देखो जेड कितना हो जाएगा, R square plus X square, R square. अब ये बोल रहे हैं कि टाइम कांस्टेंट टी दिया हुआ आपको, तो टाइम कांस्टेंट क्या होता है, आर सी होता है, है ना। अब एक्स सी का मतलब क्या होता है, एक्स सी होता है 1 upon omega C, 1 upon omega को लिख दो, ओमेगा डायरेक्ट दिया 1 अपॉन टी और सी।
तो ये कितना हो जाएगा, time constant by C, time constant by C किसके बराबर हो जाएगा, आर के बराबर, यानी कि एक्स सी बराबर आर आ गया, तो आर रख दो, तो आपका ओवरऑल क्या आएगा, रूट टू आर, ये आ गया, है ना। अच्छा ऑप्शन भी चेक कर सकते हो ना भाई, आप आर में एक्स सी कुछ तो जोड़ ही रहे हो ना, तो आंसर तो आर के ऊपर ही आएगा, तो आर से कम या आर जो ऑप्शन है वो तो वैसे ही गलत हो गया, समझना। आर स्क्वायर में आपने एक्स सी जोड़ा है, तो एक्स सी मतलब कोई चीज जोड़ के आर में, आर के स्क्वायर में कोई चीज जोड़ रहे हो तो जेड तो पक्की बात आर के ऊपर ही आएगा, दो ही ऑप्शन तो है आर के ऊपर, है ना, तो एटलीस्ट दो ऑप्शन तो कट जाएँगे इससे, है ना। तो 177 का थर्ड ऑप्शन बन जाएगा, इसमें कोई कंफ्यूजन। 178, 178 में देखो बहुत आसान है, अगर कंप्लीटली रेजिस्टेंस हो तो करंट जो है वो बराबर रहता है, ठीक है। तो P में 4 आएगा, P में 4 तो एक ही ऑप्शन में दिया हुआ है, ज्यादा कुछ करना ही नहीं था, है ना। LR में करंट जो है वो पीछे होता है, RC में करंट आगे होता है, और LC में आगे पीछे कुछ भी हो सकता है, डिपेंड्स ऑन C। अगर बड़ा हुआ, C का इफेक्ट बड़ा हुआ, XC बड़ा हुआ तो करंट आगे होगा, XL बड़ा हुआ तो करंट पीछे होगा, ठीक है। तो मेरा 178 का थर्ड ऑप्शन हो गया। 179, 179 में बेटा ध्यान रखना, जो सोर्स वोल्टेज होता है एसी वोल्टेज, वो VL और VR इनमें फेजर जब बनाते हैं ना तो उसके हिसाब से वेक्टर एडिशन करके लिखते हैं इसको। तो VAC स्क्वायर बराबर VR square plus VL minus VC whole square, ये फॉर्मूला होता है बेटा, ध्यान रखना इसको, ठीक है। अब यहाँ VC तो नहीं है तो VR square plus VL square कर दोगे तो मेरा फर्स्ट ऑप्शन बन जाएगा 179 का, इसमें कोई कंफ्यूजन। 180, 180 में बोल रहे हैं कि अगर आपने डायइलेक्ट्रिक डाल दिया तो उससे फ्रीक्वेंसी रेजोनेंस वाली में क्या चेंज होगा। भाई रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला क्या होता है, one upon two pi root of L C. बाद में जब आपने डायइलेक्ट्रिक डाल दिया तो क्या हो जाएगा चेंज इसमें, into K times of C, K times of C, K कितना दिया हुआ है, 4 दिया हुआ है ना, तो इसको अगर मैं एफ मान रहा हूं तो यहां आ जाएगा one upon two pi L into four C, तो कितना, ये टू पाई तो बाहर है ना, ये रूट के अंदर है बस, तो ये आ जाएगा वन अपॉन टू बाहर, one upon two pi root of L C, मतलब कि कितना आ जाएगा बेटा एफ बाई टू। मेरा आंसर हो गया इसका फर्स्ट ऑप्शन। वैसे भी थोड़ा ऑप्शन क्रॉस चेक करो, यहां भी हम अगर डायइलेक्ट्रिक डाल रहे हैं, डायइलेक्ट्रिक डालने की वजह से ऑब्वियसली बात है सी बढ़ेगा, सी बढ़ेगा तो रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी तो घटनी ही चाहिए ना, क्योंकि फॉर्मूला में सी नीचे आता है। फ्रीक्वेंसी घटने वाले आपके पास दो ही तो ऑप्शन है, तो दो ऑप्शन तो कम से कम गलत मिल रहे हैं, भाई एग्जाम में तरीके होते हैं कि आपको सही ऑप्शन ढूँढने में अगर ज्यादा टाइम लगे तो पहले गलत ऑप्शन ढूंढ लो कि कम से कम दो तीन गलत ऑप्शन पता लग जाए। अगर तीन गलत पता लग गए तब तो आपके सारा काम ही वही हो गया, और यहाँ दो ही गलत पता लग रहे हैं तो कम से कम आपके चांसेस सही ऑप्शन टिक होने के बढ़ जाते हैं, है ना। मतलब कोई बच्चा अगर तुक्के मारता ना तो उसके लिए अब दो ही ऑप्शन बचे तुक्के मारने के लिए, लेकिन जिसमें इतना दिमाग है ना वो फिर ये भी कर लेगा, वो तुक्का नहीं मार के आएगा फिर, ठीक है। तो 180 का आपका आंसर हो जाएगा F by two first option, है ना। बच्चों आपको 181 क्वेश्चन में एक रॉड दी गई है और उस रॉड के लिए आपको रोटेशन दिया हुआ है, आपको पूछा है कुछ पॉइंट्स का डिफरेंस। तो सबसे पहले कंसेप्ट समझ लेते हैं अपन। एक रॉड को जब हम रोटेट करवाते हैं किसी मैग्नेटिक फील्ड में तो सबसे पहले तो वेलोसिटी ऑफ एलिमेंट देखा जाता है, फिर उसमें मैग्नेटिक फील्ड की जो डायरेक्शन है उसके हिसाब से हम देखते हैं कि पोलरिटी किधर आएगी। तो देखो फील्ड अंदर, मैग्नेटिक फील्ड मान लो क्रॉस में है तो पोलरिटी किधर आएगी, पॉजिटिव इधर बनेगा, नेगेटिव इधर बनेगा। तो फिर इन दोनों पॉइंट्स को, इसको O मान लेते हैं, इसको A मान लेते हैं। तो V O minus V A अपन क्या लिखेंगे, हाफ बी ओमेगा, जो भी इसकी लेंथ है वो लिख देते हैं, है ना। तो अब यहाँ से अगर हम देखें तो देखो इसका एलिमेंट भी ये नीचे आ रहा है, ये ऊपर जा रहा है, है ना, रोटेशन इस तरह से हो रहा है ना। तो अब देखो इसमें भी देखेंगे तो पॉजिटिव एंड इधर आएगा, नेगेटिव इधर आएगा। इसके लिए देखेंगे तो फील्ड अंदर, वेलोसिटी इधर, पॉजिटिव एंड इस तरफ, नेगेटिव इस तरफ। तो वी ओ का पोटेंशियल बड़ा है ए के रिलेटिव, देखो ए माइनस ओ प्लस, तो V O minus V A half B omega L square, V O minus V C half B omega three L का स्क्वायर, मतलब कि nine by two B omega L square. ये तो आ गया अपने पास। अब देखो ओ माइनस सी तो नाइन बाई टू आ रहा है ना, तो सेवन तो गलत हो गया। ओ माइनस ए पॉजिटिव है तो ए माइनस ओ तो नेगेटिव आएगा, तो ये विद साइन गलत हो गया है, ये आंसर वैसे नेगेटिव आना चाहिए था। अब बचे दो option, VC minus VO कितना आ रहा है, ये तो ये भी गलत आ रहा है क्योंकि वीसी माइनस वीओ तो VO minus VC nine by two है, है ना। अब बचा अपने पास वीए माइनस वीसी। अब मुझे वीए माइनस वीसी लाना है ना, तो ऐसा करते हैं अपन इक्वेशन वन में से टू में से वन को माइनस कर देते हैं, है ना। तो टू माइनस वन करेंगे तो देखो VO minus VC minus of VO minus VA, nine by two minus one by two B omega L square. V O से ओ कट जाएगा तो ये आ जाएगा V A minus V C बराबर nine by two minus one by two यानी कि four B omega L square, four B omega L square यानी कि V A minus V C four B omega L square. One eighty one में थर्ड आ जाएगा अपना, कोई कंफ्यूजन इसमें। फिर आगे आते हैं वन एट्टी वन में थर्ड के बाद वन एट्टी टू, है ना। तो इसको समझ लो बेटा, ये सॉल्यूशन आपके सामने, इसका आराम से समझो, है ना। तो ये थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन था।
आगे आएंगे 182 में 1400 वाट पर मीटर स्क्वायर की लाइट की फ्रीक्वेंसी, लाइट को आपने एक फोटो सरफेस पे डाला हुआ है, एक मेटल सरफेस पे डाला हुआ है और पूरी तरह से रिफ्लेक्टिंग हो जाता है। तो रेडिएशन फोर्स बताना। देखो रेडिएशन फोर्स जो है ना, ईएम वेव कितना रेडिएशन फोर्स लगाती है। फोर्स होता है प्रेशर इनटू एरिया, प्रेशर होता है intensity by C one plus R into area. Intensity क्या होती है इसमें, इंटेंसिटी होती है रिफ्लेक्ट, ये इंटेंसिटी तो गिवन है 1400, सी थ्री टेन पावर एट, बोल रहे हैं परफेक्ट रिफ्लेक्टिंग यानी कि रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट 1 हो जाएगा, और एरिया कितना दिया हुआ है 1.5, है ना। तो देखो 1.5 से ये कटेगा दो बार, ये कटेगा 700, तो 700 ten to the power minus eight और 2, तो 14 ten to the power minus six आ गया आपका आंसर सेकेंड। तो ये इसका सेकेंड आंसर आ गया, इसमें कोई कंफ्यूजन, 182 का सेकेंड है ना। देख लो इसमें फोर्स होता है पावर इनटू एरिया, पावर होता है radiation intensity I by C one plus R, R होता है रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट, सी होता है स्पीड ऑफ लाइट, ए होता है एरिया। 183 में बात करते हैं तो आपको यहाँ पे दिया हुआ है rod conducting rod P Q length L, जो कि मूव कर रही है यूनिफॉर्म वेलोसिटी we से 20 से, है ना, और मैग्नेटिक फील्ड पेपर के परपेंडिकुलर है, ठीक है। कैपेसिटर सी टेन माइक्रोफेरेड का है, तो इसमें क्या होगा, देखो सिंपल सी बात है, रॉड इधर जा रही है ना, तो देखो मैग्नेटिक फील्ड अंदर, मोशन इधर, तो ईएमएफ की पोलैरिटी क्या आएगी, ये आएगा ईएमएफ, ई बराबर बी एल वी, और ये सारा ईएमएफ किसको मिल जाएगा, कैपेसिटर को। तो कैपेसिटर की अपर प्लेट पॉजिटिव होगी, लोअर प्लेट नेगेटिव होगी। अपर प्लेट पॉजिटिव जो है वो एक ही ऑप्शन में दिया हुआ है, तो ज्यादा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। भाई सॉल्व क्यों कर रहे हो, सॉल्व करके आप यही तो प्रूव करोगे वैल्यू 800 आएगी, आ रही होगी तभी तो 800 दिया है, है ना। तो 183 में आपका आंसर हो गया थर्ड। फिर भी मन की शांति के लिए मैं एक बार कर देता हूं प्रूव, है ना। तो Q क्या हो जाएगा, सीवी, C कितना दिया बेटा 10 माइक्रोफेरेड, V होता है BLV, V मतलब ये ईएमएफ वाला V है, ठीक है। तो BLV, B कितना दिया है 4, L कितना दिया है 1, V कितना दिया है 20, तो इधर रखो 80, 80 और 10 क्या होता है 800। हो गई शांति मन को कि 800 माइक्रोकूलम जो है वो आ रहा है। अब अपर प्लेट पे पॉजिटिव आएगा, लोअर प्लेट पे नेगेटिव आएगा। 83 का फर्स्ट ऑप्शन आ गया। ओके बच्चों, आगे बढ़ते हैं अपन 184। 184 में आपको करंट की आरएमएस वैल्यू पूछी है, बड़ा आसान क्वेश्चन है। देखो आरएमएस का मतलब क्या होता है, करंट का स्क्वायर करके मीन लेके रूट लेना, यही होता है आरएमएस मतलब स्क्वायर का मीन का रूट, है ना। तो पहले तो करंट का स्क्वायर करेंगे 3 प्लस साइन ओमेगा टी का स्क्वायर, फिर मीन लूंगा और फिर रूट करूंगा। तो अब देखो पहले तो ये फॉर्मूला अपन खोलते हैं, इसमें 3 का स्क्वायर 9, छह का हो जाएगा छत्तीस sine square omega t plus two into three into six, two three छह और छह छत्तीस साइन ओमेगा टी। इन सबका एवरेज करना है। देखो कांस्टेंट का कभी एवरेज नहीं करते, कांस्टेंट का एवरेज कांस्टेंट ही आता है, तो नौ का एवरेज तो नौ हो जाएगा, छत्तीस साइन स्क्वायर का एवरेज क्या हो जाएगा वन बाई टू, इस छत्तीस, इस साइन का एवरेज कितना आएगा जीरो। ध्यान रखना साइन की सिंगल पावर का एवरेज या ऑड पावर का एवरेज जीरो आता है, और साइन की जो डबल पावर होती है उसका एवरेज आता है वन बाई टू। ठीक है, तो कितना हो गया मेरे पास नाइन प्लस एटीन, नौ और अट्ठारह कितना होता है सत्ताईस, सत्ताईस का मतलब तीन रूट तीन आ गया मेरा आंसर। तो मेरा आंसर आ गया फोर्थ, वन एट्टी फोर का फोर्थ ऑप्शन करेक्ट, इसमें कोई कंफ्यूजन। फिर आगे बढ़ते हैं अपन वन एट्टी फाइव पे। वन एट्टी फाइव में ये बोल रहे हैं कि कौन सा फिगर जो है वो इस तरह की लाइन को, कौन सा फील्ड जो है वो इस तरह की लाइन को नहीं दर्शा सकता, नहीं रिप्रेजेंट कर सकता। तो देखो ये क्लोज्ड लूप बन रहा है, ध्यान रखना बच्चों, क्लोज्ड लूप जो है वो कभी भी इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड लाइन नहीं बनाती है ना। तो स्थिर विद्युत क्षेत्र इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड कभी भी क्लोज लाइन नहीं बनाता, मैग्नेटिक फील्ड बनाता है, इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड बनाता है, पर कभी भी इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड नहीं बनाता है। वन एट्टी फाइव का सेकंड ऑप्शन हो जाएगा, इसमें कोई कंफ्यूजन। ठीक है, तो अपना सेक्शन वन यहाँ कंप्लीट होता है। आगे बढ़ते हैं सेक्शन बी में, जिसमें आपके दस क्वेश्चन ऑप्शनल है, दस क्वेश्चन करने हैं, पंद्रह है, पांच छोड़ सकते हो, छोड़ने ही है। खैर आगे बढ़ते हैं वन एट्टी सिक्स में। वन एट्टी सिक्स में लूप को क्या होगा, देखो इन दोनों साइड में करंट पैरेलल है, है ना, अट्रैक्ट करेंगे, सेम डायरेक्शन में करंट होता है, अट्रैक्शन आता है। ये साइड जो है इसमें करंट अपोजिट जा रही है इस तार से, तो इसमें फोर्स लगेगा रिपल्सिव फोर्स, तो इसको तो ये अट्रैक्ट कर रहा है और इसको ये रिपेल कर रहा है। अब हमें पता है फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, mu naught I one I two upon two pi distance d into length of wire. अब देखो डी वन और डी टू, तो डी वन जो है वो कम है डी टू से, इसका मतलब एफ वन ज्यादा है एफ टू से, तो फोर्स क्या होगा, लूप क्या होगा, अट्रैक्ट होगा, तो तार की तरफ जाएगा, मूव टुवर्ड्स वायर। और टॉर्क का तो सवाल ही नहीं है, क्योंकि इसमें जो फोर्स है ना वो प्लेन में है, तो इनके इफेक्ट जो है वो केवल ट्रांसलेशन में जाएंगे, एक्सिस से दोनों फोर्स पास हो रहे हैं। देखो एक्सिस यही तो है रोटेशन की, तो, तो ये दोनों फोर्स एक्सिस से पास हो रहे हैं, इसलिए टॉर्क नहीं आएगा, एंड टॉर्क जीरो। क्यों, कारण क्या है, दोनों फोर्स एक्सिस से जा रहे हैं, रोटेट होगी कोयल तो यूं होगी ऐसे, पर फोर्स तो उसी एक्सिस से जा रहे हैं। तो इस करंट जो आपको कंडीशन दी गई है, जो आपको अभी कंडीशन दी गई है डायग्राम में, उसके हिसाब से टॉर्क फिलहाल जीरो है, इसलिए कुछ नहीं होगा, मतलब रोटेशन तो नहीं होगा, ठीक है, मोशन होगा बस ट्रांसलेशन वाला। 186 का थर्ड आंसर, इसमें कोई कंफ्यूजन। 187, 187 में एक स्क्वायर लूप को एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में लटका देते हैं, इसकी एक साइड पे फोर्स एफ हो तो बाकी तीन पे फोर्स क्या होगा। देखो हमें ये पता है कि करंट कैरिंग लूप है, है ना, क्लोज्ड लूप है, पहली चीज। इन यूनिफॉर्म फील्ड, देखो क्लोज्ड लूप अगर यूनिफॉर्म फील्ड में हो, ये दोनों कंडीशन है, क्लोज्ड लूप होना चाहिए, यूनिफॉर्म फील्ड होना चाहिए, तो हमें पता है इसके हिसाब से एफ नेट क्या आएगा, जीरो, यानी कि जो भी इसकी साइड्स है, तीन साइड चार साइड जितनी भी साइड्स हों, मान लो कोई पॉलीगन है तो उसमें एन साइड है, तो सारी एन साइड का फोर्स मिला के क्या आएगा, जीरो। अब इसने बोला कि ये फोर्स तो है एफ, तो इसको इधर लाओ तो ये कितना हो जाएगा, माइनस एफ। भाई एफ और माइनस एफ मिलके ही तो जीरो आएगा, है ना। तो अपना ऑप्शन हो जाएगा 187 का थर्ड। इसमें कोई कंफ्यूजन। 188 की बात करते हैं। 188 में आपको दो छोटे मैग्नेट दिए गए हैं जिनका मैग्नेटिक मोमेंट m है, एक दूसरे से डिस्टेंस 2d है और एक की एक्सिस दूसरे के परपेंडिकुलर है। मतलब कि एक को मैग्नेट को मैंने ऐसे रख दिया, दूसरे मैग्नेट को मैंने ऐसे रख दिया, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस इक्वल है, है ना, ये भी डी ये भी डी, है ना। अब इसका मैग्नेटिक मोमेंट m मान लेते हैं, इसका मैग्नेटिक मोमेंट इधर मान लेते हैं। तो देखो इसका फील्ड आएगा इधर, अब थोड़ा ध्यान समझना इसमें, ये आएगा B1, B2 इधर चला जाएगा, B2 कितना आएगा, twice of mu naught upon four pi m upon d cube का ट्वाइस, है ना। और ये कितना आएगा, ये आएगा mu naught m upon four pi d cube. अब बताओ नेट फील्ड कितना आएगा, एक वन है और एक टू है, तो नेट फील्ड तो इधर आएगा ना, बी वन स्क्वायर और बी टू स्क्वायर। तो बाकी तो ठीक है, यहाँ वन आ रहा है, यहाँ टू आ रहा है, वन का स्क्वायर वन, टू का square four, four plus one five, तो रूट फाइव कहाँ आ रहा है, ये आ गया मेरा फोर्थ ऑप्शन, है ना। ये वैल्यू यहाँ पुट करके सॉल्व कर लो बेटा, फोर्थ ऑप्शन आ रहा है इसमें। 189 में ये बोल रहे हैं कि आप मैग्नेट को घुमा रहे हो मैग्नेटिक फील्ड में, और इसमें 30 डिग्री घुमाने में कितना कार्य, 30 डिग्री और घुमाना है। पहले कहां था, जीरो डिग्री पे, कहां तक घुमाया आपने, 60 से, फिर कितना और घुमाना है, 90 तक घुमाना है। पहले आपने 60 घुमाया, बाद में आपने 30 डिग्री और घुमा दिया। तो वर्क डन बाय एक्सटर्नल जो होता है वो होता है cos theta one minus of cos theta two into M B, यही होता है वर्क डन। अब पहला वर्क डन जो था वो था M B cos zero minus of cos sixty, बाद का वर्क डन था M B cos sixty, initial angle है, बाद का एंगल 90 है, तो देखो ये कितना आएगा, ये आ जाएगा one minus one by two upon one by two minus zero, मतलब कि वन इज टू वन, यानी कि डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू इतने ही होंगे। मतलब पहले अगर आपने पॉइंट एट जूल वर्क किया, इसका अंदर W two equals to W one यानी कि पॉइंट एट जूल, और जूल को मैं प्यार से क्या लिख सकता हूँ, ten to the power seven erg लिख सकता हूँ, है ना। तो मेरा आंसर आ जाएगा फर्स्ट ऑप्शन। इसमें कोई दिक्कत है ना, बिल्कुल सिंपल सा फॉर्मूला बेटा। 189 में आपका work done by external force होता है M B cos theta one minus cos theta two. Initial angle theta one होता है, फाइनल एंगल थीटा टू होता है, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक के वर्क को हमने क्या बोला है डब्ल्यू वन, बाद के वर्क को क्या बोला है डब्ल्यू टू। ओके बच्चों, 190, 190 में देखो आपको रोटेशन करवाया गया है एक मैग्नेट कोइल पे चार्ज देके, तो आपको इसका मैग्नेटिक मोमेंट बताना है। देखो मैग्नेटिक मोमेंट का जो फॉर्मूला होता है ना, बड़ा सिंपल सा होता है। क्या है आपके जो इनर्शिया के फॉर्मूला होता है ना, सर रिंग का इनर्शिया क्या होता है एम आर स्क्वायर, एम को रिप्लेस कर दो क्यू ओमेगा बाई टू से, बस इतना सा ध्यान रखना है, Q omega by two R square, तो आपका आंसर आ गया सेकेंड। अगर यही डिस्क होती तो डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है हाफ एम आर स्क्वायर, तो हाफ और आ जाता साथ में। अगर यही सॉलिड स्फीयर होता, सॉलिड स्फीयर का डायमीटर का अबाउट क्या होता है two by five M R square, hollow sphere का two by three M R square, rod होती तो M L square by twelve, है ना। तो जो भी आपके मोमेंट ऑफ इनर्शिया के फॉर्मूला है वही फॉर्मूला काम में लेने हैं, बस एम का रिप्लेसमेंट ध्यान रखना क्यू ओमेगा बाई टू, है ना। कोई कंफ्यूजन इसमें? तो ये मैग्नेटिक मोमेंट आ जाएगा इसका 190 का 2। कोई डाउट इसमें? 191, 191 में ससेप्टिबिलिटी आपसे पूछा है, ससेप्टिबिलिटी क्या हो जाएगा, देखो बी बराबर होता है म्यू इंटू एच, म्यू क्या हो जाएगा mu naught into mu R H, है ना, B upon mu naught into H mu R, mu R होता है वन प्लस ससेप्टिबिलिटी, तो ससेप्टिबिलिटी क्या हो जाएगा B upon mu naught into H minus one. B कितना दिया हुआ है, बी दिया वन पॉइंट सिक्स, म्यू नॉट कितना होता है four pi ten to the power minus seven, H कितना है टेन टू दी पावर थ्री, तो कितना आ जाएगा one point six ten to the power four upon four pi, यानी कि सोलह और तीन जीरो लगा दो फोर पाई, तो चार हजार अपॉन पाई, तो four upon pi ten to the power three लिख सकता हूं मैं, तो फोर अपॉन पाई में क्या आ जाएगा मेरे पास, one point three ten power three approx इतना आ जाएगा, है ना भाई। वैल्यू वाइज आपका एक ही ऑप्शन मैच कर रहा है, तो 191 का क्या हो गया 2। 192 की बात करते हैं, है ना। तो सिंपल देखो फॉर्मूला था बी बराबर म्यू इंटू एच होता है, म्यू को लिखा mu naught into mu R, solve करते गए अपन, म्यू आर होता है वन प्लस ससेप्टिबिलिटी, तो ससेप्टिबिलिटी क्या रहेगा B upon mu naught H minus one. Okay, note कर लो इसे। 192 में आपको बोला है कि किसी पैरामैग्नेटिक के लिए ससेप्टिबिलिटी 1.2 टेन पावर माइनस फाइव है 300 केल्विन पे, तो कितने टेम्परेचर पे ससेप्टिबिलिटी इतनी हो जाएगी। देखो ससेप्टिबिलिटी जो होता है ना इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है टेम्परेचर पे, है ना। तो 1 2 T two T one, one में कितना आएगा अपने पास 1.2 ten to the power minus five, susceptibility बाद वाली कितनी दी है 1.8 ten to the power minus five, T two हमसे पूछा है, टी वन दिया हुआ है तीन सौ, माइनस फाइव को उड़ा दो तो टी टू कितना हो जाएगा टू बाई थ्री इंटू तीन सौ, मतलब कि दो सौ केल्विन। ऑब्वियसली बात है ससेप्टिबिलिटी बढ़ानी है तो टेम्परेचर घटाना ही पड़ेगा, घटाना ही पड़ेगा, तो आपके दो ऑप्शन तो गलत हो गए। अब बचा वन और टू, बस उनमें से लेना है ऑप्शन। 192 का टू हो जाएगा, कोई कंफ्यूजन। 193, 193 में आपको वीबी माइनस वीए पूछा है, चलो देखते हैं। देखो सबसे पहले तो करंट दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है T square plus two, D I by D T दिया हुआ है two T plus zero, differentiation कर दिया। अब देखो यहाँ पे टाइम के साथ करंट बढ़ रहा है, रेट पॉजिटिव आ रही है ना, करंट बढ़ रहा है, किधर जा रहा है करंट, इस तरफ करंट बढ़ रहा है, तो इंडक्टर भी तो अपोज करेगा और ये भी अपोज कर रहा है, रेजिस्टेंस तो हमेशा अपोज करता है, इंडक्टर बढ़ते हुए करंट को अपोज करेगा, तो वीएल की पोलैरिटी इधर, वीआर की पोलैरिटी इधर, बैटरी अपोजिट में है, तो इसका मतलब मैं पहले वीआर निकालता हूं आई इंटू are से, कितना टाइम लिया टी बराबर वन, टी बराबर वन पे करंट कितना आएगा, करंट आएगा वन का स्क्वायर प्लस टू तीन, D I by D T कितना आ जाएगा two into one plus zero यानी कि टू, तो आई इंटू are से कितना आ जाएगा अपने पास, आई कितना है तीन, रेजिस्टेंस कितना है तीन, नौ वोल्ट तो ये आ गया। वी एल बराबर क्या होता है L D I by D T, L है one, D I by D T कितना है टू, तो टू ही आ गया। अब देखो इसको ये समझना, एक तो सेल दस वोल्ट का लगा हुआ है, एक इंडक्टर अपोज कर रहा है, ये वी एल बराबर दो, एक ये भी अपोज कर रहा है we are, we are बराबर नाइन। अब देखो इन दोनों का इफेक्ट मिला के कितना आ रहा है इलेवन, इसका कितना आ रहा है टेन, तो बताओ ज्यादा वोल्टेज किसका हुआ, बी का या ए का?
देखो इन दोनों का इफेक्ट मिला के तो कितना हो रहा है बेटा, इन दोनों का इफेक्ट हो रहा है 11, ये अकेला 10 है तो 11 डोमिनेटिंग है ना, तो इसका मतलब V A minus V B बराबर 11 माइनस 10 मतलब कि 1 वोल्ट आ जाएगा। अब हमसे तो V B minus V A पूछा है तो माइनस वन हो जाएगा बेटा, V B minus V A minus one. Okay, कोई कंफ्यूजन बच्चों इसमें? तो ये आपका आंसर बन गया इसमें इजीली 193 का 3 ऑप्शन। ओके बेटा, चलो आगे बढ़ते हैं। एक ट्रांसफार्मर के लिए प्राइमरी और सेकेंडरी का रेशियो दिया हुआ है, सेकेंडरी और प्राइमरी का रेशियो दिया है, तो N S by N P दिया हुआ है, कितना दिया है 3। एफिशिएंसी दिया हुआ है, मतलब कि power output by power input कितना दिया है 0.75, मतलब कि पावर आउटपुट जो है वो थ्री बाई फोर टाइम्स है पावर इनपुट का। इनपुट पावर कितनी दी है, नहीं दी है क्या? तो पावर इनपुट निकालते हैं पहले अपन। पावर इनपुट है V in into I in, V in कितना है 100, आई इन कितना है दो, दो सौ, तो इनपुट कितना आ जाएगा, आउटपुट कितना आएगा, ये आएगा 150। ठीक है, अब देखो सेकेंडरी में जो है ना टर्न ज्यादा है तो पक्की बात है वोल्टेज भी ज्यादा आएगा। V S upon V P बराबर N S upon N P, इसका मतलब वी एस कितना है मेरे पास बताना है, वी पी कितना है 200 नहीं 100 है ना, और ये कितना है 3, ये 1, तो वी एस कितना आएगा आपके पास 300। तो वोल्टेज तो हो गया 300, देखो वोल्टेज 300 है सेकेंडरी में, है ना, और पावर है 150, तो करंट आधी होनी चाहिए ना भाई, 300 इंटू हाफ करोगे तभी तो 150 आएगा। तो आप पहले तो ऑप्शन ही क्रॉस चेक कर लो, कौन सा ऑप्शन ऐसा है जिसमें ये तो है वीएस की वैल्यू, ये है आईएस की वैल्यू। वीएस आईएस को मल्टीप्लाई करने पे किसमें 150 आंसर आ रहा है वो मेरा सही हो जाएगा। तो देखो इसमें मल्टीप्लाई करने पे तो ज्यादा ही आ रहा है, 150 से गलत है, इसमें 150 आ रहा है, ये 150, ये तो इनपुट से ज्यादा आ रहा है, इनपुट पावर ही नहीं थी अपने पास थी तो, है ना, और इसमें 75 आ रहा है, ये भी कम आ रहा है, तो अपना एक ही ऑप्शन मैच कर रहा है सेकेंड। ठीक है, और करंट निकालना हो वैसे मन की शांति के लिए मैं कर देता हूं P out by V S, इससे कर लो। तो पावर आउटपुट कितनी थी 150, उसमें 300 का डिवीजन करोगे 0.5 आ जाएगा 194 में। तो 194 में ऑप्शन क्या हो जाएगा 2। 195, 195 में आपको बोला है कि एक आउटर लूप है, उसके अंदर एक इनर लूप है, है ना। करंट जो है इनर लूप में क्लॉकवाइज है और लीनियरली बढ़ रही है टाइम के साथ, है ना। तो देखो इनर लूप में करंट क्लॉकवाइज है, है ना, और लीनियरली बढ़ रही है, तो इंड्यूस करंट आउटर लूप में क्या होगी, है ना। चलो अब देखना यहाँ पे इस लूप में, छोटे लूप में जो मैग्नेटिक फील्ड आएगा करंट की वजह से वो किधर आएगा, इधर तो अंदर, लेकिन डॉट बाहर की तरफ डॉट भी तो बनेगा, अब थोड़ा समझना इसको, मान लो अंदर की तरफ टोटल 100 लाइन है, तो 100 लाइन जो है वो इस एरिया में, अंदर वाले एरिया में 100 लाइन है क्रॉस में, तो इस लूप के बाहर से लेकर इनफाइनाइट तक, समझना इसको, जैसे मान लो ये लूप है, है ना, इसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन अपन निकालते हैं राइट हैंड रूल से। ध्यान रखना ये जो अंदर की तरफ डायरेक्शन आई वो केवल अंदर वाले पॉइंट्स के लिए होगी, यहां यहां इन सब जगह क्रॉस में फील्ड आएगा, लेकिन हमें पता है लाइन तो क्लोज लूप बनाती है, कौन सी लाइन, मैग्नेटिक फील्ड लाइन। तो ये लाइन जो अभी अंदर जा रही है वो कहीं ना कहीं से बाहर भी तो निकल रही होगी ना, ऐसे लूप बना रही होगी ना लाइंस तो सारी ऐसे ऐसे, तो लाइन इसका तो यहाँ डॉट के फॉर्म में होगी। लूप के बाहर मैग्नेटिक फील्ड अपोजिट डायरेक्शन में होता है, है ना, और ये डॉट के फॉर्म में, डॉट के फॉर्म में ऐसे कहां तक होगा, इनफाइनाइट तक। मतलब यहां 100 लाइंस तो इतने से एरिया में फैली हुई थी बस, लेकिन जो बाहर डॉट वाली 100 लाइन है ना वो पूरा इनफाइनाइट तक फैलती है। ये बात समझ में आ रही है? अब समझना इसको, यहाँ पे लॉजिक क्या है। इसमें मान लो 100 लाइन है अंदर क्रॉस में, मान लो, खाली समझने के लिए बोल रहा हूं, तो बाहर की तरफ यहां से यहां तक कितनी लाइंस होगी, इनफाइनाइट तक 100 लाइंस होगी डॉट में, है ना, 100 लाइन है डॉट में। तो, तो अब खाली इस अंदर वाली जो, जो आउटर लूप है ना इसके अंदर देखेंगे तो मान लो इतने से रीजन में कितनी डॉट वाली लाइन आई होगी, 100 तो नहीं आएगी ना, 100 तो यहां से लेके इनफाइनाइट तक थी। तो इसमें मान लो, मान लो कि 20 लाइन डॉट में है, तो बताओ इस कोयल का टोटल फ्लक्स क्या बचा, आउटर वाली कोयल का फ्लक्स फाई आउट बचेगा, 100 तो लाइन क्रॉस में है और उसमें से 20 डॉट वाली माइनस कर देता हूं, तो इसका मतलब मेरे पास 80 लाइन क्रॉस में बच जाएगी। अब आप क्या कर रहे हो, आप इसमें मैग्नेटिक फील्ड को बढ़ा रहे हो, है ना, आप सॉरी आपने करंट को बढ़ाया इनर लूप में, तो जो ये फ्लक्स है वो इनर वाली करंट की वजह से ही तो आया ना। करंट लीनियरली बढ़ाओगे भाई, हमें पता है फाई बराबर एम आई होता है, फाई टू बराबर एम वन, तो इसकी वजह से जो we to आएगा वो आएगा M into D I one by D T, है ना। और हमें पता है आई जो है वो टी पे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, है ना, इसको अपन कोई कांस्टेंट मान लेते हैं, के और टी लिख देते हैं, तो D I by D T क्या आ जाएगा, एम इंटू के। अब देखो we to तो कांस्टेंट आ रहा है ना, मतलब इंड्यूस्ड ईएमएफ जो आएगा सेकेंडरी कोइल में वो आएगा लीनियर, मतलब कांस्टेंट आ गया, कांस्टेंट आ गया तो उसकी वजह से जो सेकेंडरी कोइल में करंट आएगी वो भी क्या आएगी, कांस्टेंट आएगी। तो एक तो कांस्टेंट करंट वाला ग्राफ आएगा, तो ये बढ़ती हुई करंट तो गलत हो गया, ये तो बात समझ में आ गई ना। अब देखो ये तो कांस्टेंट करंट आ गई क्योंकि वीएमएफ कांस्टेंट आ रहा है, और आई टू क्या आ जाएगा, M two by R two, ये मतलब V two by R two.
ठीक है। अब इसमें एक चीज समझना कि डायरेक्शन कैसे निकालेंगे। इस बड़े लूप में जो टोटल फ्लक्स आया था वो कितना आया था, 80 क्रॉस में आया था ना, क्रॉस में है और फ्लक्स बढ़ भी रहा है, अपोज करने के लिए क्या आएगा, डॉट। तो डॉट में फ्लक्स इसे खुद बनाना पड़ेगा अपोज करने के लिए, क्योंकि अंदर की तरफ जो क्रॉस का फ्लक्स था वो बढ़ रहा है। क्रॉस को बढ़ते हुए क्रॉस को अपोज करना है, खुद डॉट बनाना पड़ेगा। तो खुद डॉट कब बनेगा, जब करंट एंटी क्लॉकवाइज जाए। इसका मतलब कि कांस्टेंट एंड एंटी क्लॉकवाइज, यानी कि वामावर्त हिंदी में बोले तो। 195 का फर्स्ट हो गया, इसमें कोई कंफ्यूजन। 196 की बात करते हैं। 196 में आपको पावर फैक्टर पूछा है, कॉस फाई क्या होता है, आर बाई जेड, है ना। अब आर कितना है इसमें, आर जो है वो आपको दिया हुआ है 500, है ना। जेड कैसे निकालोगे, जेड होता है root of R square plus XL square. R है सौ, पांच सौ का स्क्वायर, एक्सएल कितना हो जाएगा ओमेगा इंटू एल, तो ओमेगा कितना है थाउजेंड इंटू एल मतलब कि वन बाई टू का स्क्वायर, तो पाँच सौ का स्क्वायर यानी कि पाँच सौ बाई रूट टू आ जाएगा, पाँच सौ रूट टू, तो फाइव हंड्रेड रूट टू रखोगे तो वन बाई रूट टू आ गया मेरा आंसर फर्स्ट, 196 का फर्स्ट आंसर। इसमें कोई कंफ्यूजन। 197 में आपसे बोला है कि अगर एल आर परिपथ में एक्सएल थ्री आर है तो कैपेसिटेंस टू आर भी जोड़ दें तो नया कांस्टेंट क्या आएगा। देखो कॉस फाइव वन हो जाएगा R by Z one, Z one मतलब कि R square plus three R square, तो R square upon ten R square ये आ गया। फिर बाद में आपने इसमें क्या जोड़ दिया, आपने एक एक्सी और जोड़ दिया, तो आर स्क्वायर अपॉन टू। अब देखो एक्सएल कितना था थ्री आर, एक्सी को तो माइनस करना पड़ेगा ना टू आर, तो ये आपके पास आ जाएगा R upon two R square, है ना। तो इधर तो आएगा वन बाई रूट फाइव, इधर आएगा वन, सॉरी या तो आएगा रूट टेन, इधर आएगा रूट टू, are are cut जाएंगे। अब आपसे पूछा है कि नए और पुराने पावर फैक्टर का रेशियो बताओ, तो cos phi two by cos phi one, phi two कितना आया था बेटा one by root two, one by root ten, तो सॉल्व करने पे आएगा rate root ten by two root five, तो रूट फाइव आपका रेशियो बन जाएगा इसका। इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ रूट फाइव, तो रूट फाइव जो है इसका आंसर आ जाएगा, आपका आंसर आएगा थर्ड आंसर। इसमें कोई कंफ्यूजन है ना। तो कॉस फाइव का फॉर्मूला आर बाई जेड होता है, जेड निकालना दोनों बार, है ना। और जेड कैसे निकालते हैं अपन, जेड निकालते हैं R square plus X C minus XL या एक्सएल माइनस एक्ससी का स्क्वायर। तो पहले केस में एक्ससी नहीं था, दूसरे वाले केस में एक्ससी आपने लगाया है, ठीक है। 198 में आपको बोला है कि find the amplitude of intensity of magnetic field, है ना।
देखो इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड है ना, यहाँ पे ध्यान समझना, यूनिट देखो मैग्नेटिक फील्ड वैसे टेस्ला में होता है, यहाँ एम्पियर पर मीटर दिया हुआ है, मतलब आपको इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड यानी कि एच का एम्पलीट्यूड पता है, एच नॉट बताना है, ठीक है। अब देखो ई बराबर क्या होता है, बी इंटू सी होता है, ई नॉट बराबर B naught into C. B और म्यू में क्या रिलेशन, बी और एच में क्या रिलेशन होता है, म्यू नॉट इंटू एच। तो आपके पास एच क्या हो जाएगा, E naught upon mu naught into C. E naught कितना है 1.2, म्यू नॉट कितना है 4 पाई टेन पर माइनस सेवन, सी कितना है थ्री टेन पर एट, तो कितना हो जाएगा चार तीन बारह, तो ये आ जाएगा आपके पास 1.2 12 ten to the power 1 into pi, तो ये आ जाएगा 10 टाइम्स ये कट जाएगा तो 100 पाई 1 अपॉन में आ जाएगा ये, तो 1 अपॉन हंड्रेड पाई, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ फोर्थ ऑप्शन की तरह, तो अपना फोर्थ ऑप्शन आ जाएगा 198 में। कोई कंफ्यूजन इसमें? 199, 199 में देखो सिंपल सी बात है, अभी अपन ने लिखा था ना E बराबर B इंटू सी होता है, B हो जाएगा mu naught into H, C हो जाएगा 1 upon root mu naught epsilon naught E, तो म्यू नॉट बाहर एप्सिलॉन नॉट इधर एच और ये ई, तो ई एच कितना आ जाएगा आपके पास, ये आ गया अपना मेरा आंसर थर्ड, ठीक है। कोई कंफ्यूजन इसमें? 199 का थर्ड हो गया। फिर आता है वन टू हंड्रेड, टू हंड्रेड में देखो आपको यहाँ पे क्वेश्चन दिया है वोल्ट मीटर की रीडिंग 100 वोल्ट है, तो एल बताना है। देखो वोल्ट मीटर किसका वोल्टेज रीड करेगा, वोल्ट मीटर पूरा 100 वोल्ट रीड कर रहा है ना, वो पूरा का पूरा 100 वोल्ट इस पर आ गया, इसका मतलब वीएल और वीसी आपस में कट गए होंगे, है ना भाई, वीएल और वीसी आपस में कट गए होंगे, तभी तो उसने सारा का सारा वीआर जो है वो वीएस के बराबर है। और ये कौन सी कंडीशन है, रेजोनेंस, है ना। तो आपको एल बताना है। अब रेजोनेंस का मतलब क्या होता है, एक्सएल बराबर एक्सी, एक्सी बराबर एक्सएल, यानी कि एफ कितना आता है one upon two pi root L C. अब देखो एफ दिया हुआ है आपको 500, one upon two pi L कितना दिया है, एल दिया आपको पूछा है, सी कितना दिया है टेन, टेन पर माइनस सिक्स। तो देखो इसको अपन सोल्व करेंगे ना तो एल इंटू टेन पर माइनस फाइव तो इधर आ गया, स्क्वायर कर देंगे इसका, तो इधर कितना आ जाएगा one upon two pi into five hundred, square करो तो एल टेन पर माइनस फाइव, थाउजेंड का स्क्वायर टेन पर सिक्स इंटू पाई स्क्वायर, तो पाई स्क्वायर मतलब टेन होता है ना, तो ये हो जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे आगे तो अपन एल कितना आ जाएगा, माइनस फाइव तो प्लस वन तो one upon hundred, one upon hundred मतलब point zero one henry. Fourth option हो गया मेरा टू हंड्रेड का। इसमें कोई कंफ्यूजन? तो आपका टू हंड्रेड का फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे आ गया। तो ये बच्चों अपना यहाँ पे पेपर जो है वो कंप्लीट होता है। I hope आप लोगों ने पेपर बहुत अच्छे से अटेम्प्ट किया होगा। अब जो भी आपके डाउट्स आते जा रहे हैं इन पेपर्स में उनको हाथवान दूर करें और नोट्स में उन चीज़ों को अपडेट करते जाएं ताकि अगली बार ऐसे क्वेश्चन गलत ना हो। पूरे कॉन्फिडेंस से तैयारी करें, है ना, अच्छी तैयारी करें, है ना। पेपर काफ़ी ईजी आने वाला है, जो आप प्रैक्टिस कर रहे हो वही आपका पेपर है, ठीक है। ओके बच्चों, thank you, all the best.